कि आपको एक मैसेज आता है कि आपके अकाउंट में हजार रुपए जमा हो गए या दस हजार रुपए जमा हो। अब मुझे मालूम है ये पैसे मेरे आने वाले तो नहीं थे, तो मैं देखता हूँ कि ये पैसे कैसे रिटर्न करूँ। फिर जो क्रिमिनल्स है वो आपको लिंक भेजते हैं कि मेरा गलती से पैसे आ गए हैं आपके यहाँ पर, मैं एक गरीब आदमी हूँ, मुझे एक्चुअली हॉस्पिटल में भरने थे, तो आप मुझे रिटर्न कर दीजिए। तो लिंक पे क्लिक करते हैं, वो तो पैसा जाता है, अपने अकाउंट का दूसरा पैसा भी जाता है। cyber fraud जो होते हैं पांच कारण है। Firstly is the greed of a person. Lottery लग गई, मैंने लॉटरी का टिकट ही निकाला नहीं है तो लॉटरी कैसे लग गई। Secondly you are getting many things at a discounted rate. Biscuit का जो छोटा बॉक्स रहता है, पुड़ा रहता है, वो सात रुपये मिलता है। अगर ऑनलाइन खरीदोगे खरीदोगे तो पांच रुपये में मिलता है। तो वो खरीदने गए और she lost ninety thousand rupees. Notice आ गया, ईडी का नोटिस आ गया, सीबीआई का नोटिस आ गया, तो हम लोग डर जाते हैं।
हेलो और नमस्कार। आप देख रहे हैं पॉडकास्ट meri saheli और मैं हूं आपका होस्ट अमिताभ कुमार। हर हफ्ते हम आपसे कुछ महत्वपूर्ण हस्तियों को मिलवाते हैं जिनके साथ कुछ रोचक और कुछ ज्ञानवर्धक बातें करते हैं। जिस तरह से कोचिंग में ऑनलाइन कोचिंग और प्रोडक्ट सेल्स में ऑनलाइन प्रोडक्ट सेल्स के बारे में आजकल बहुत चर्चा हो रही है, उसी तरीके से एक दूसरा आयाम फ्रॉड और क्राइम का भी है, जिसे हम Cyber Crime या cyber fraud के नाम से जानते हैं। और इस Cyber Crime और cyber fraud के बारे में जानने के लिए आज हमारे पास एक एक्सपर्ट है जो कि बहुत ही जाने माने साइबर कॉप है, जो कि मुंबई पुलिस में कार्यरत थे। आज वो रिटायर्ड है, परंतु इनके बारे में कुछ बहुत ही रोचक तथ्य हैं। इन्होंने 26/11 के इन्वेस्टिगेशन में पार्ट लिया था। इन्होंने ही लोगों को पाकिस्तान के रोल, इन्होंने ही पाकिस्तान का रोल जो 26/11 में था उसके बारे में अवगत कराया था। इन्होंने ही cyber crime police station Mumbai में एस्टेब्लिश किया था। इन्होंने ऐसे अनगिनत केसेस सॉल्व किए हैं जो कि Cyber Crime और cyber security से रिलेटेड है। 28 साल के इनके ओवरऑल करियर में अनगिनत केसेस करने के बाद आज हमारे समक्ष ये मौजूद हैं एज एन एक्सपर्ट और एज अ साइबर कॉप। आजकल ये सोशल सर्विस में है एज अ कंसल्टेंट और लोगों को जागरूक कराते हैं cyber security के बारे में। सिर्फ यही नहीं, मुंबई पुलिस में भी जो सर्विंग पुलिस ऑफिसर्स हैं उन्हें Cyber Crime और cyber fraud पर ट्रेनिंग भी देते हैं और उन्हें नई-नई चीज़ों के बारे में जो कि Cyber Crime और cyber fraud को रोकने के लिए ज़रूरी है उसके बारे में बताते हैं। बहुत सारे सेमिनार्स और फोरम्स को लीड करने के बाद आज हमारे बीच आ गए हैं श्री Ravindra Bhide जी। सो, Ravindra जी, सौभाग्य है हमारा जो आप हमारे साथ बैठे हैं अभी। आपके जैसे अनुभवी एक्सपर्ट को लेकर uh, हमारे तो हमारे लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो पहला चीज़ मैं ये समझना चाहूँगा कि किसी भी चीज़ को जानने के लिए छह एलिमेंट ज़रूरी होते हैं।
What, when, who, why, where and how. जिसमें सबसे जरूरी एलिमेंट जो होता है वो व्हाट होता है। तो सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये cyber fraud या cyber crime क्या होता है?
Cyber crime का डेफिनेशन जो है वो ऐसे है कि where any computer और mobile is use as a tool, target और मीडियम, और उसके थ्रू जो एक्टिविटी की जाती है, उसके थ्रू जो क्राइम किए जाते हैं, उसे Cyber Crime कहा जाता है। Actually cyber has got meaning is that it's a vacuum, dictionary meaning.
Okay,
So cyber crime जो आजकल चल रहा है digital world में, वो that is called as the cyber crime.
okay, so anything which has to do with internet, that is cyber crime.
That is cyber crime, that's connected with the internet.
Oh, that's so nice, that's so nice, that's so nice, because आपने जो है साइबर लॉ पर भी जो है डिप्लोमा किया हुआ है, तो मतलब you are a theoretician also and you are a practitioner also.
जी,
तो हम I am sure कि हमारे व्यूअर्स को इससे बहुत फायदा होगा, राइट।
right, thank.
सो <clears throat> दूसरा मैं ये समझना चाह रहा था कि ये जो साइबर फ्रॉड्स होते हैं, ये इनको अंजाम कैसे दिया जाता है?
Cyber fraud जो होते हैं उसका कारण, जो विक्टिमाइज जो होते हैं उनके पांच कारण हैं। Firstly is the greed of a person. Lottery लग गई, मैंने लॉटरी का टिकट ही निकाला नहीं है तो लॉटरी कैसे लग गई मुझे, ये कोई सोचता नहीं है। उन्हें हमें ऐसे लगता है कि भगवान हम पर मेहरबान हो गए और हमें पैसे मिल रहे हैं। Secondly, you are getting many things at a discounted rate. कोई भी आपको डिस्काउंट में क्यों देगा? जैसे अभी एक उदाहरण इसका है, बिस्किट का जो छोटा बॉक्स रहता है, पुड़ा रहता है, वो सात रुपये मिलता है। वो पाँच, अगर ऑनलाइन खरीदोगे खरीदोगे तो पाँच रुपये में मिलता है। तो वो खरीदने गए और she lost ninety thousand rupees. ये जो ग्रीड है। Second comes the fear of a person, कि हमारे मन में एक जो भीति रहती है, डर रहता है, वो डर किसी ना किसी कारण हमें विक्टिमाइज करने में मदद करता है। ये डर ऐसे रहता है कि आप ये काम करो, कोई नोटिस आ गया, इनकम टैक्स का नोटिस आ गया, ईडी का नोटिस आ गया, सीबीआई का नोटिस आ गया, तो हम लोग डर जाते हैं। ये डर जो है ये सेकंड थिंग है। थर्डली, हमारा जो एक ओबीडियंस है, हमें बचपन से सिखाया जाता है कि कोई बड़ा बुजुर्ग या कोई गवर्नमेंट एजेंसी आपको कोई क्वेश्चन पूछे तो you have to answer it. तो ये जो ओबीडियंस है, ये आज के digital world में हमें सीखना चाहिए कि ओबीडियंस कहाँ रखना है, कहाँ नहीं रखना है। Fourthly comes the innocence of a person. हमें अगर रास्ते में चलते हुए भी एक रुपये या कॉइन मिलता है तो हम उठा के जेब में नहीं डालते, हम या तो किसी गरीब को दे देते हैं या कहीं रख देते हैं। सिमिलरली आजकल ऐसे होता है कि आपको एक मैसेज आता है, कि आपके अकाउंट में हज़ार रुपये जमा हो गए या दस हज़ार रुपये जमा हो गए। अब मुझे मालूम है ये पैसे मेरे आने वाले तो नहीं थे, तो मैं देखता हूँ कि ये पैसे कैसे रिटर्न कर दूँ। फिर जो क्रिमिनल्स है वो आपको लिंक भेजते हैं कि मेरा गलती से पैसे आ गए हैं आपके यहाँ पर, मैं एक गरीब आदमी हूँ, मुझे एक्चुअली हॉस्पिटल में भरने थे, तो आप मुझे रिटर्न कर दीजिए। तो लिंक पे क्लिक करते हैं, वो तो पैसा जाता है, अपने अकाउंट का दूसरा पैसा भी जाता है।
हम्म।
तो ये एक इनोसेंस जो है हमारी कि जो पैसा मेरा नहीं है वो मुझे नहीं रखना है।
हम्म।
मैं इसके बारे में तो डिटेल में बाद में बात करूंगा कि how to deal with this situation. And lastly comes कि हमारा हेल्पिंग नेचर, बचपन से हमारे संस्कृति में ऐसे सिखाया गया है कि दूसरे की मदद कीजिए। तो यहाँ पर digital world में दूसरे की मदद करते हुए हमें ये देखना चाहिए कि कहीं हम विक्टिमाइज नहीं हो रहे। एक इसका एक छोटा सा उदाहरण मैं देता हूँ कि कैसे मदद करना without giving proper thought to it. Delhi में एक आदमी, मिडिल एजेड आदमी, एटीएम सेंटर में गए, उन्होंने अपने पैसे जो थे वो निकाले और बाहर आ गए। तो उन्हें एक बाहर छोटा लड़का मिल गया, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट, तो रो रहा था। तो इसने उन्होंने पूछा क्या हो गया, तो बोले मेरा पैसा गुम गया है, मेरा लास्ट दिन है आज कॉलेज का एग्जाम फीस भरने का। तो बोले उनको लगा पैसे मांग रहा है, तो वो लड़का बोला मुझे पैसे नहीं चाहिए, हाँ मेरे पैसे गुम गए, मैं my father is ready to send me the money, लेकिन मेरे पास यहाँ पर अकाउंट नहीं है, अगर आपका अकाउंट नंबर दोगे तो मेरे पिताजी आपको भेज देंगे पैसा।
ओ। ओ।
तो उन्होंने इन गुड फेथ उसे अकाउंट नंबर दिया, उसने अपने जो कोई सो कॉल्ड फादर थे उन्हें वो अकाउंट नंबर दे दिया, उनके अकाउंट में पैसे आ गए, उनको एसएमएस भी आ गया, twenty five thousand rupees deposited in your account. वो, वो वापस एटीएम में गए, उन्होंने पैसे निकाले और इस बच्चे को दिए। He was happy कि उसके फीस भरने को उसको पैसा मिल गया। The elderly person was happy कि मैंने आज बहुत पुण्य कमाया, और वो निकल गया।
हम्म। हम्म।
इसका सेकंड पार्ट ऐसे था कि बॉम्बे में से एक लाख रुपए साइफन आउट हुए थे एक अकाउंट में से, उसमें से ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ वो अकाउंट में गए थे।
ओ।
हमें पूरा पूरा पता चल गया था कि यह आदमी चोर नहीं है या he is not a criminal, he was well educated person, well employed person. लेकिन जब मदद करते हैं दूसरों की तो उन्होंने सिर्फ उनकी गलती ये हो गई कि उन्होंने I card देखना चाहिए था वो बच्चे का, लड़के का, कि उसका नाम क्या है, कौन से कॉलेज में जाता है। अगर ये देखते उसके पास शायद कुछ न रहे तो उनको डाउट हो जाता था। तो ये जो हमारा एटीट्यूड है कि दूसरों की मदद करनी चाहिए, तो अभी सोच के मदद करनी चाहिए, ये इम्पोर्टेंट है। और एक लास्ट बात मैं बताऊंगा कि हमारे संस्कृति में, इंडियन संस्कृति में जो है कि पाप और पुण्य की भाषा, तो हम पुण्य कमाने के पीछे जाते हैं और फंस जाते हैं। तो आज की तारीख में ऐसे है, अगर हम पाप नहीं कर रहे तो इसी का मतलब हम पुण्य कमा रहे हैं, अलग से पुण्य कमाने की जरूरत नहीं है।
नहीं नहीं, बिल्कुल आपने सही बोला। एक्चुअली इतना भी इस किस्म का भी पुण्य नहीं करना है जिसमें हम खुद ही फंस जाएं।
खुद ही फंस जाए,
तो ये तो थोड़ा खुद को भी ध्यान रखना पड़ेगा। और मदद करना तो बहुत अच्छी बात है, बट आप मदद किसे कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं इस पर भी ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि एक पुरानी कहावत है कि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी।
दुर्घटना घटी।
तो इसी के साथ एक चीज और बताइए कि मतलब ये लोग जो fraudsters होते हैं, ये किस टाइप के और कैसे साइकोलॉजी के लोग हैं और ये किनको टारगेट करते हैं?
इनका एक थोड़े में मैं इनका स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बताता हूँ। ये जो fraudster रहते हैं उनमें एक ग्रुप रहता है who are story developers. Second person are, second group is there, they do the victim identification. Third group is there, means they may be inter uh, interlinked.
Hmm.
Third group is there who send the SMS, talk to the people, uh, uh, telephone पे या email भेजते हैं. That group is there. Fourth group is there who procure bogus SIM cards and bogus bank accounts.
oh
Uh, fifthly, there are technical support also to them, and on legal support is also to them on certain counts.
okay.
Mm. Means some people who are well educated, technically well advanced, mm. or legally they have knowledge, mm. they support them, these people. अभी ये कैसे काम करते हैं तो इनका their structure, organizational structure is not vertical. Mm. They are on the same plane, there is that's a horizontal. They interact with each other and that's how they work.
Okay.
They collect the information of the would be victims. जो victims होते हैं, कौन victim हो सकता है, उनकी पूरी इंफॉर्मेशन वो कलेक्ट करते हैं और एट रैंडम मेल भेजते हैं या तो कम्युनिकेशन भेज देते हैं। इसमें ऐसे होता है, बहुत सारे लोग ये मेल या ईमेल या एसएमएस या कॉल आने के बाद थोड़ा सा डर जाते हैं या कभी-कभी उन्हें थोड़ी सी लालच हो जाती है, लोभी बना जाता है और उसमें वो फंस जाते हैं और उसका फ़ायदा एक fraudster उठा के उठाते हैं। इसमें क्राइम करने के लिए, Cyber Crime करने के लिए बेसिकली टू और three things are required. One is internet connection, the devices, thirdly bogus SIM cards and fake, bogus or mule account, bank accounts.
Okay okay.
Because money is not taken out from your account by cash.
Hmm.
It is transferred from one account to another account.
Hmm.
ऐसे पाँच छः अकाउंट जंप करके बाद में वो रिमोट प्लेसेस से निकाले जाते हैं।
ओके।
कि रिमोट प्लेसेस से इसलिए कि वहाँ पर जो सीसीटीवी फुटेज का भी सीसीटीवी एक्टिव नहीं रहता है तो कैप्चर नहीं हो सकता किसने किया। सेकेंडली, अगर आपको पता भी चले कि आपके पैसे गए, then it requires long time for the police to reach that place and uh, see the CCTV footage or capture the persons.
यहाँ पर एक बात नोट करने वाली है कि अगर किसी विक्टिम को इमीडिएटली पता चल जाए कि हमारा पैसा गया है और अगर वो बैंक को और पुलिस को इन्फॉर्म कर दे, then the police have got the authority to stop transaction of that particular amount.
हो, ओके।
Yes, ये हमने किया है।
तो कितने टाइम में जो है इन्फॉर्म करना होता है बैंक को?
कितने generally they say you have to inform in within 72 hours, लेकिन ऐसे है कि यहाँ इसमें इनका नेटवर्किंग fraudsters का इतना तगड़ा रहता है कि जो पैसा अभी निकला है एक अकाउंट से, वो पाँच छः अकाउंट होके अगले आधे घंटे में वो कैश से विड्रॉ भी किया जाता है,
okay, मतलब वो जो डिस्पर्सल है उसको स्प्लिट करके मल्टीपल अकाउंट्स पे ट्रांसफर कर दे।
मल्टीपल अकाउंट्स में ट्रांसफ़र कर देते हैं। और वहाँ से समझो बॉम्बे से एक लाख रुपया गया है तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड गुवाहाटी में जाएगा, कुछ आसाम में जाएगा, कुछ बेंगलोर में जाएगा, गुड़गांव में जाएगा और वहाँ से विड्रॉ हो जाएगा।
ओ, ओ।
So that's how they work.
तो इसका मतलब ये है कि इनका नेटवर्क भी पूरे इंडिया में जो है वो एस्टेब्लिश्ड है, क्योंकि अगर इतनी जगहों पर जा रहा है तो इनके लोग इसका मतलब बहुत सारी जगहों पर है।
बहुत सारी जगहों पर है इनके लोग, and not only in India, इनके लोग बाहर भी है।
ओ, ओके, okay,
because पहले तो ऐसे था कि सिर्फ इंडिया में पैसे ट्रांसफ़र होते थे, अब तो इंडिया से बाहर भी पैसे ट्रांसफ़र होने लगे हैं।
ओके।
यस,
तो फिर एक नॉर्मल आदमी जब भी इस तरह का ट्रांजैक्शन मान लीजिए फ्रॉडुलेंट होता है और उसे जो है सबसे पहले किसे इन्फॉर्म करना चाहिए? क्या वो बैंक को इन्फॉर्म करे या पुलिस को इन्फॉर्म करे?
सबसे पहले बैंक को इन्फॉर्म करे, at the same time means within a few seconds और फ्यू मिनट्स पुलिस को भी इन्फॉर्म करना चाहिए। Secondly, cyber crime reporting portal है जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने निकाला है, W W W at cyber crime dot G O V dot in.
ओके,
इस पर लिखित कंप्लेंट करनी चाहिए। और वन नाइन थ्री जीरो ये एक हेल्पलाइन नंबर सेंट्रल गवर्नमेंट का है, उस पर वर्बल कंप्लेंट, मौखिक कंप्लेंट करनी चाहिए।
ओके। तो ये जो मौखिक कंप्लेंट है इसको it is accepted as a formal complaint?
It is accepted as a formal complaint.
Okay,
These complaints on cyber portal as well as 1930 are forwarded to the respective police station in which you are situated, and that police station has to deal with all these cases.
okay. So these come with the complaint numbers also, which is given to the person who's complaining.
Yes,
Oh, that's very nice. So which means there is a lot of support from the government and also for these things.
government की तरफ से बहुत सारा सपोर्ट मिल रहा है, लेकिन हमारे इग्नोरेंस जो है वो इसमें हमें विक्टिमाइज होने में मदद करता है।
Hmm.
I will give an example कि हम जब बचपन में बड़े होते हैं तो हमारे घर के बड़े बुजुर्ग, हमारे माँ पिताजी हमें सिखाते हैं किसी पर विश्वास करना है, अगर कोई अननोन आदमी बाहर मिल जाता है, अगर वो कुछ देता है तो नहीं लेना है, अगर कोई लिफ्ट देता है अननोन पर्सन तो नहीं लेना है।
Hmm.
और हमारे एक्सपीरियंस के थ्रू भी हम सब सीखते रहते हैं कि किसके साथ किस तरह का व्यवहार हमारा होना चाहिए।
Hmm.
बट इन साइबर वर्ल्ड और digital world हमें कोई नहीं सिखाया आज तक कि हमारा हम कहाँ पर विश्वास रखें, किससे डरे, किसकी मदद करें।
Hmm. सही बात है।
ये सब सिखाना बहुत ज़रूरी है आज के दुनिया में।
Hmm. So which means, you know, इसका बहुत बड़ा role, uh, starts from the family itself.
बाहर में तो शायद कोई बच्चा जो है बाद में सीखेगा, बट शायद हमें अपने घरों के अंदर भी इसके बारे में बात करनी चाहिए।
राइट। घरों के अंदर नॉट ओनली चिल्ड्रन, हम बड़ अपने एज ग्रुप में, हमारे फ्रेंड्स में, अपने रिलेटिव्स में, जैसे हमें आज मुझे कुछ कॉल आ गया था तो मैंने हमें मेरे दोस्तों में, मेरे रिलेटिव्स में, मेरे फैमिली मेम्बर्स में बताना है कि मुझे ऐसे ऐसे कॉल आ गया था, बी केयरफुल, अगर आपको कॉल आता है तो ये बोगस कॉल है। ये सब हमें आपस में चर्चा करनी चाहिए। Then only, not only we, our younger generation will also learn from it.
तो आपको ऐसा लगता है कि इसमें मीडिया को भी जो है काफी जोर से इसको पॉपुलराइज करना चाहिए, specially the helpline numbers and the government portal जहां पर आप रिपोर्ट कर सकते हैं, because I think mostly it gets unnoticed also, और बहुत सारे लोग शायद उन्हें पता ही नहीं रहता है कि किस जगह पर जाके उन्हें फॉर्मली कंप्लेंट करना है। इस इस इसका बेनिफिट जो है fraudsters उठाते हैं क्योंकि वो ऐसे ही निकल जाता है, किसी को पता भी नहीं चलता है, which means lot of people might be losing money without even it coming to the you know coming to notice of anybody.
Correct, right, correct, right. Media has to play a very important role in this, and not only media, even the retired police officers or the persons or technical persons or lawyers, जिन्हें इसका नॉलेज है, ज्ञान है, वो अपना ज्ञान थोड़ा बांटे कि गुनाह कैसे किए जाते हैं और इससे बचना है तो देर आर सिंपल टेक्निक्स. इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है बड़ी, इसमें बचने से गुनाह करने में हो सकती है, लेकिन इसमें बचने में कोई रॉकेट साइंस नहीं है। कुछ तत्व जो है, जो है वो अगर हम अपने में रखते हैं तो हम इससे आराम से बच सकते हैं, क्योंकि because this is a mind game.
Okay,
जो cyber fraud आजकल हो गए वो माइंड गेम है। It is it is also secondly called as a trust fraud.
okay,
आप विश्वास रखते हो और इसीलिए फंस जाते हो। जैसे हम बचपन में छोटे बच्चों को सिखाते छोटे बच्चों को सिखाते what is a good touch, bad touch, वैसे ही साइबर फील्ड में हमें सिखाना पड़ेगा। हम सभी टॉडलर्स हैं, सभी एबीसीडी सीख रहे हैं अभी। डिजिटलाइजेशन तो फास्ट हो गया अपने यहाँ पर, लेकिन उससे कैसे बचना, what is a good thing, what is a bad thing, ये हमें सीखना और सिखाना बहुत आवश्यक है।
नहीं, ये तो सही है। <clears throat> एक और पहलू पर मैं आपका जरा ध्यान आकृष्ट करना चाहूंगा, ये किस किस्म के लोगों को टारगेट करते हैं?
ये जनरली टारगेट करते हैं senior citizens, particularly male members.
ओ,
Female members भी है उसमें टारगेट हो जाते हैं, लेकिन हमारी जो ओ, समाज व्यवस्था है उसमें जनरली लेडीज डोंट रिस्पॉन्ड, ऐसे देखा जाए, और male members are extrovert we can say and they respond immediately.
ओके, okay, Okay,
Particularly sextortion या ऐसे जो गुनाह है उसमें मेल मेंबर्स बहुत फंस जाते हैं। Young generation is also trap. जैसे आजकल के ज़माने में टीनेजर्स है या उनसे थोड़े बड़े बच्चे हैं, वो अपने अनवांटेड फोटोज़ वीडियो शेयर करते हैं। उन्हें ये नहीं पता चलता this is being stored somewhere and that can be used against them. जैसे आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू इमेज क्लोनिंग या वॉइस क्लोनिंग की जाती है, तो एक आदमी का चेहरा लेके दूसरे आदमी के बॉडी को मॉर्फ किया जाता है और ऐसे भी हो सकता है।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
Teenagers particularly and grown up children have to take care कि जो थोड़े ऑब्सीन वीडियो जो शेयर करते हैं या तो अपने स्पाउस के साथ या गर्लफ्रेंड के साथ, दैट शुड बी कर्ब, वो अच्छा नहीं है because that may be misuse against them, कभी भी हो सकता है।
हम्म। हम्म। ओके। ओके। हम्म। इसके अलावा एक चीज और पर मैं आपका ओपिनियन चाहूंगा कि क्या इसे स्कूल के करिकुलम में नहीं डाल देना चाहिए जिससे कि बच्चों का और भी बेनिफिट हो सके?
This is good suggestion sir, ये होना ही चाहिए कि बच्चों को सिखा सिखाया जाना चाहिए कि क्या सही है, क्या गलत है, कहाँ पर विश्वास रखना है, किससे डरना है, ये सब बच्चों को सिखाया जाना चाहिए। बच्चों का आज के तारीख में they are very fast, they are very intellectual, तो फास्ट सीख जाते हैं हमसे, लेकिन उन्हें ये पता नहीं चलता कि इसका कैसे उपयोग कैसे किया जा सकता है। जैसे हम बात करते हैं that is also recorded somewhere, हमारे फोटोज़ भी रिकॉर्ड हो जाते हैं।
हम्म।
जैसे आज एक स्कूल गोइंग चिल्ड्रन है, चाइल्ड है, कुछ गलत सलत लिख देता है और अगर वो 20-25 साल के बाद बड़ा हो गया, उसके कुछ फोटोज़ है विच आर ऑब्जेक्शनेबल फोटोज़, तो that can be misuse against him in by unwanted elements.
हम्म। okay.
तो उसके तो ये सब प्रिकॉशन बच्चों को भी लेनी चाहिए।
हाँ, क्योंकि मैंने एक चीज और ऑब्जर्व किया है आजकल बहुत सारे बच्चों में कि अधिकतर बच्चों के हाथ में आजकल मोबाइल रहता है।
जी,
तो ऐसा नहीं है कि उनको मोबाइल कैसे हैंडल करना है वो नहीं पता है, या फिर उनको टेक्नोलॉजी के बारे में नहीं पता है। इनफैक्ट मैं तो बहुत सारे केसेस में मैंने ये देखा है कि बच्चे जो है अपने बड़ों को बताते हैं कि आप मोबाइल में किस चीज़ को कैसे करेंगे।
करेक्ट,
तो आजकल उनका नॉलेज लेवल्स तो पॉसिबली हम सभी लोगों से ऊपर है।
राइट,
सो मेरे ख्याल से वो तो सबसे बड़ा सेगमेंट है जिसमें हमें सबसे पहले जो है उनको एजुकेट करना चाहिए, क्योंकि समाज को अगर चेंज करना है तो सबसे पहले हमारा रोल ये होना चाहिए कि हम उन्हें रेडी करें, क्योंकि they are the future citizens of the country, so they will make the future of the country.
उनको एजुकेट करना है, right, future of the society, correct.
एक और चीज मैं समझना चाहूंगा, क्योंकि आपने तो अपने करियर में बहुत सारे केसेस भी देखे होंगे, बहुत सारे केसेस सॉल्व भी किए होंगे, इसमें मेल फीमेल का कितना रेशियो रहता है? कितने केसेस जो है ऐसे हैं जो फीमेल से रिलेटेड है और कितने परसेंट केसेस जो है मेल के हैं?
In my opinion more more than seventy percent are Male are affected.
Oh okay,
Yes, क्योंकि जो मेल मेंबर्स है वो थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस में रिस्पॉन्ड कर देते हैं।
Okay.
Female members generally, that is my observation, female members take proper precaution that they are also victimized on certain cases, particularly senior senior citizens के थोड़ा नेचर सॉफ्ट हो जाता है, किसी को मदद करने में आ, कोई हर्ज नहीं है, ऐसे हो जाता है और उसमें फंसते हैं। लेकिन मेल मेंबर जो है वो फर्स्टली सेक्सटॉर्शन में फंसते हैं, secondly investing money in share trading, bogus share trading companies, इसमें फंसते हैं, या तो और बहुत सारे ऐसे एवेन्यूज़ है जहाँ पर उनको फंसाया जा सकता है। So male members particularly have to take care, and senior citizen if they are of advance age they have to be more careful, क्योंकि ज़िंदगी में ऐसे होता है उन्हें कि आज तक जो हमने इज्जत या शोहरत कमाई है उसे कहीं धक्का नहीं लगना चाहिए। ये जो डर उनको सताता है बाद में, उन पे गलत सलत आरोप आरोप किए जाते हैं और ये आरोपों को उन्हें भी पता चलता है पता चलता है कि ये गलत है, बट how to prove कि ये गलत है। मुझे कोई कल अगर कुछ गलत बोल देता है, हाँ मैं तो दस जगह पे बोलने नहीं जाऊंगा कि ये गलत है। लेकिन अभी तो ऐसे हो गया है कि अगर किसी के बारे में हम सुनते हैं सुनते भी है कोई गलत बात, तो सिर्फ सुनने से नहीं, अगर पूरा पता चलता है उसका, अगर आंखों से देखते हैं then only we have to believe in it. क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मैंने जैसे पहले कहा, इमेज क्लोनिंग होता है, मॉर्फिंग होता है, वॉइस क्लोनिंग होता है, तो इसमें ये लोग फंस जाते हैं। लेडीज कहाँ पर फंसती है पर्टिकुलरली? किसी लेडी को फोन आता है कि आपके बच्चे को हमने किडनैप किया है, या तो इमोशनल एंगल को वो टच करते हैं, या तो आपका बेटा किसी गंभीर गुनाह में शामिल है और उसको पुलिस ने अरेस्ट किया है।
ओके, तो बेसिकली उनके इमोशनल एंगल को वो टच करते हैं। ओके।
तो इसमें ऐसे डरने वाली बात नहीं रहती है। Just be calm and quiet. आपके बच्चे को फ़ोन कीजिए, अगर वो फ़ोन उठाता है भाई ऐसे है तो वो तो सेफ रहेगा, आपको पता चल गया तो this is a hoax call, गलत कॉल है। अगर आजकल के ज़माने में दूसरी बात ऐसे रहती है कि बहुत सारे बच्चे भारत के बाहर, इंडिया से बाहर रहते हैं, तो उनको एन मीन्स यहाँ पर डे रहेगा, वहाँ पर राइट नाइट रहेगी, तो हम कॉल नहीं कर सकते। But you have to keep your calm. इसका अल्टीमेट मतलब होता है कि आपको डराना, धमकाना और आपसे पैसे उबालना, उसमें कोई पर्सनल एनमिटी नहीं रहती, ये ध्यान में रखिए।
ओके ओके।
पैसे सिर्फ आपके एक्सॉर्ट करना, ये उनका मतलब रहे।
तो जो आप डेटा बता रहे हैं उस हिसाब से शायद महिलाएं जो है पुरुष से बेहतर परफॉर्म करती हैं इस क्षेत्र के अंदर। इसके अलावा आपने बहुत सारे केसेस रिजॉल्व भी किए हैं और आपने बहुत सारे साइबर क्राइम्स होते हुए भी देखा देखा होगा। तो मैं कुछ स्पेसिफिक कुछ चीज़ों के ऊपर ज़रा आपका व्यू पॉइंट जानना चाहता हूं और आपके एक्सपीरियंस से मैं चाहता हूं कि व्यूअर्स को भी फ़ायदा हो। एक बड़ा कॉमन एक प्रॉब्लम जो आजकल हो रहा है, जो मेरे साथ भी घटा था कि एक फेडेक्स का कॉल आता है और ये बताया जाता है कि आपने जो है एक्स जगह पर ये कुरियर भेजा था और उसके अंदर नारकोटिक्स था। थोड़ा इसके ऊपर प्रकाश डालिए कि ये क्या है और कैसे इससे बचें।
जनरली ऐसे कॉल आते हैं कि आपने जो फेडेक्स में या किसी कुरियर कंपनी में ताइवान या चाइना कुछ पार्सल भेजा है, उसमें ड्रग्स मिले हैं, फेक बोगस पासपोर्ट्स मिले हैं, फोर्ज पासपोर्ट मिले हैं, या करेंसी फोर्ज करेंसी मिली है, और आपको इस तरह से डराया जाता है।
हम्म,
आपको भी मालूम रहता है कि आपने कोई पार्सल नहीं भेजा है, लेकिन वो कहने वाला जो फ्रॉडस्टर है वो आपको बताता है आपका आधार नंबर, आपका पैन नंबर इसमें यूज़ किया गया है, आपका फ़ोन नंबर इसमें यूज़ किया गया है। देखिए, मेरा आधार नंबर, पैन नंबर ये तो ऑफिशियली किसी को भी पता चल सकता है। आपने नहीं भेजा है तो आपको you have to be firm कि भाई ये मैंने नहीं भेजा है। इसमें एक काम महत्व का करना चाहिए, ये सुनने का और इग्नोर करने का, उसको रिस्पॉन्ड नहीं करना, क्योंकि रिस्पॉन्ड करते हैं तो कॉन्वर्सेशन बढ़ जाता है।
हम्म, हम्म,
इसमें उनका लक्ष्य यही रहता है कि आप कॉन्वर्सेशन में कैसे फंस जाते हैं।
हम्म,
एक बार कॉन्वर्सेशन चालू कर दिया तो आपके मन में डर पैदा होने लगता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं, जैसे सीनियर सिटीजन है, कि हमको टेलीफोन पे हिप्नो हिप्नोटाइज किया गया।
हम्म,
टेलीफोन पे हिप्नोटाइज करना इज़ नॉट पॉसिबल, शक्य नहीं है, वो अशक्य है। लेकिन क्या होता है कि आपको, आप एक बार इंटेंगल हो गए कॉन्वर्सेशन में तो वो ऐसे ऐसे बातें करते जाते हैं कि जो आपके इंटरेस्ट की है, आपके बारे में सब कुछ बताएंगे, आपका बेटा यहाँ पढ़ रहा है, आपकी बेटी यहाँ ब्याही हुई है और आपके फैमिली मेम्बर्स है, सो you feel कि इसको तो सब कुछ पता है तो शायद ये सच हो सकता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो इनके बारे में अगर कोई कॉल आता है आपको या कम्युनिकेशन आता है, ईमेल आता है, एसएमएस आता है, और वो आपको एक तो लालच दिखा रहा है या तो डरा रहा है, then don't enter into conversation, just cut it.
हम्म, हम्म, okay. Hmm,
That is the only way to save yourself.
Hmm.
Conversation में एक बार गए तो फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा है।
तो किस स्टेज पर किसी आदमी को ये आ, समझ लेना होगा या असेस करना होगा कि ये कॉल एक्चुअली फॉल्स कॉल है, एक होक्स कॉल है, वो असेस कैसे करेगा?
वो ऐसे ऐसे करेगा जैसे कोई भी कॉल आता है कि आपने कुरियर भेजा है, या तो दूसरी बात ऐसी है आप चाइल्ड पोर्नोग्राफी देखते हो तो मैं तो नहीं देखता, तो you have to be firm with yourself कि नहीं, मैं नहीं देखता, मैंने कोई कुरियर नहीं भेजा है, मेरे डिटेल्स शायद मेरे डिटेल्स शेयर किए गए रहेंगे, उस पर मेरा कंट्रोल नहीं है। एंड सेकेंडली अगर पुलिस इन्वेस्टिगेशन होती है तो उसमें तो पता चल जाता है कि आप, आपका एक्टिव सब उसमें रोल है नहीं है, या आपके डॉक्यूमेंट्स भेजे गए हैं या आपके डॉक्यूमेंट्स यूज़ किए गए हैं, या तो उसमें पता चल जाता है।
हम्म, हम्म।
तो इसको डरना नहीं है, जस्ट स्टे काम। जो ऐसे मैसेजेस आते हैं, कम्युनिकेशन आते हैं, उसको इग्नोर करना is the only best way to save yourself.
नहीं, I am sure viewers को इससे बहुत फ़ायदा हो रहा होगा। अ, जिस टाइप का नॉलेज शेयरिंग जो है हमें अ, सर के साथ मिल रहा है, उसका बेनिफिट हमें बहुत बहुत ज़्यादा महसूस हो रहा होगा। और मेरा ख्याल है इनके एक्सपर्ट ओपिनियन से प्लस इनके व्यू पॉइंट से हम सभी लोग एग्री करते हैं कि इसके अंदर अवेयरनेस क्रिएट करना होगा। एक और बात पर मैं आपका समझना चाहूंगा कि एक ऑनलाइन गेमिंग फ्रॉड होता है जो आजकल बहुत कॉमन सुनने को मिल रहा है, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
ये ऑनलाइन गेमिंग फ्रॉड जो होते हैं, गेमिंग साइट्स तो बहुत सारे हैं, बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ भी उसमें एडवर्टाइज कर रहे हैं, लेकिन उसमें जो फ्रॉड होते हैं, गेमिंग फ्रॉड, वो जनरली इसके इसको टीनेजर्स या थोड़े बड़े बच्चों को विक्टिमाइज किया जाता है।
ओ।
तो और उनको पता नहीं चलता, initially they win some amount और उनको लगता है इसमें बहुत सारा पैसा कमाएंगे। और फिर इसमें एक बात ऐसी है कि रूमर्स बहुत फैलाए जाते हैं।
हम्म।
कोई अगर मैं कहता हूँ कि मैंने बहुत सारे पैसे कमा लिए हैं तो दूसरों को ऐसा, अरे इसने कमा लिए तो मैं भी कमा लूँगा, ऐसे हो जाता है।
हम्म।
और all these are rumours.
Hmm.
Not only cyber crime, as a police officer हमने गेमिंग डेंस पे बहुत सारे रेड्स किए थे। वहाँ पर कोई जीतने के लिए नहीं जाता है, सिर्फ पैसे हारने के लिए जाता है।
हम्म।
और अभी तो ऐसे हो गया है कि ये गेमिंग में अ, इंडिया के बाहर से भी गेमिंग साइट्स ओपन किए जाते हैं बहुत सारे, और वहाँ पर पैसे जो जाते हैं वो तो इंडिया में तो नहीं रहते, बाहर के, they are siphoned out of India and they are misused also against India.
ओके। hmm. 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 हम्म।
तो इसमें ये गेमिंग फ्रॉड्स में जो गेमिंग साइट पे जा रहे हो, whether you have to verify whether it's a secure site or not, और उसका रेटिंग देख के ही फार्म करना चाहिए। गेमिंग करना तो, गैम्बलिंग करना तो गलत है, फिर भी if it is if it is a legal thing, but take care, that's only I can say.
hmm. इसके अंदर दो पार्ट्स हैं जो मैं आपसे समझना चाहूंगा। एक तो बहुत सारे सेलिब्रिटीज इसको एंडोर्स करते हैं, तो क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि इसके लिए भी कोई गाइडलाइन या कोई लॉ ऐसा क्रिएट कर देना चाहिए कि किस प्रोडक्ट को कौन एंडोर्स कर सकता है और किस प्रोडक्ट को नहीं कर सकता है? इसके कुछ गाइडलाइंस क्रिएट कर देने चाहिए,
शायद government will have to think over it.
क्योंकि ये बहुत कॉमन है, क्योंकि हमारे जो आजकल जो हमारे यंगस्टर्स हैं, या why youngsters, I think middle age, senior age, सभी लोग जो है सेलिब्रिटीज को फॉलो करते हैं और कभी-कभी जो है हम उन्हें फॉलो करने के चक्कर में कभी-कभी हम गलत दिशा में निकल जाते हैं और हम हम रियलाइज ही नहीं करते हैं कि हम हम गलत करना शुरू कर दिए हैं।
Right,
तो I think इसके ऊपर भी कुछ गाइडलाइंस आने चाहिए और गाइडलाइंस के अभाव में भी कोई अगर किसी सेलिब्रिटी को इस तरह की चीजों में अगर आना भी है तो I think उनकी भी तो मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो भी चेक करें कि किस चीज पर वो एंडोर्स कर रहे हैं।
इसके ऊपर कोई गाइडलाइंस आने चाहिए। मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है, लेकिन moral responsibility is not mandatory.
सही बोला आपने, बिल्कुल सही बोला आपने।
ये तो मेरी आ, सोच का भाग है कि मैं ये करूँ या ना करूँ।
बिल्कुल सही बोला आपने। एक और चीज़ के बारे में मैं आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहूँगा कि शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर जिसको नॉलेज है and a person who is aware of the risks and understands how to invest is a very good thing to do. But share trading के भी बहुत सारे फ्रॉड्स आजकल क्रिएट हो रहे हैं, थोड़ा इसके बारे में हमें बताएं।
सर, शेयर ट्रेडिंग के बारे में अनसिक्योर साइट पे जाके बहुत सारे लोग शेयर ट्रेडिंग करते हैं। Recently young couple in their mid forties had approached me.
hmm
The lady had lost almost 5.5 CR crores in share trading.
hmm बाप रे, साढ़े पांच करोड़,
साढ़े पाँच करोड़ रुपए उन्होंने गवाए थे। Both of them were uh, working abroad, had uh, earned good amount of money for their future, but they almost lost it क्योंकि अनसिक्योर साइट पे जाके उन्होंने शेयर ट्रेडिंग किया। और ऐस, बात ऐसी थी, they were never allowed to book the profit. The profit was also invested again, they were shown. और उन्होंने तो ऐसे बताया, उन्हें ऐसे बताया गया था कि आपके 5.5 करोड़ पे आपको 78 करोड़ का प्रॉफिट मिला है। So they were day dreaming crore, और they were dreaming and they were so happy, but when they wanted to withdraw some money, they refused.
78 करोड़ का प्रॉफिट।
No, you cannot do it. This case was referred to the cyber police station. They investigated. This uh, share trading firm was placed out of India and with we, whom we had no extradition treaty, so no information could be gathered. That couple lost that money.
Oh God.
So without thinking, without verifying, uh, secure and safe share trading zo- uh, platforms, they had done it, and so they lost the money.
So maybe उस, उन, वो लोग रिकवर नहीं कर पाए, बट क्या हमें ये सोर्स पता चल पाता है कि ये शेयर ट्रेडिंग जो प्लेटफॉर्म है ये किस कंट्री से ओरिजिनेट कर रहा है?
So शेयर पता चल जाता है, या तो कभी-कभी वो अलग-अलग मार्ग निकालते हैं और हम दूसरे देशों में वो भेज भेज के बाद में हमारे पास आता है। So it is very becomes very difficult to trace the origin from where it has originated.
Okay, but बहुत सारे ऐप्स आजकल जो है चाइना के भी हैं, तो क्या उसमें कुछ ऐसे भी केसेस हैं जहां पर चाइनीज ऐप्स में ऐसा, ऐसे फ्रॉड्स हुए हैं?
हो सकता है, यस हुए है, यस यस। एक महादेव करके एक गेमिंग साइट भी थी, वहाँ पर भी बहुत फ्रॉड हो रहे थे।
अच्छा, एक और चीज जो आजकल काफी सुनने को मिल रहा है, और आजकल तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जमाना है, तो मेरा ख्याल है क्लोनिंग तो it is started becoming a way of life now. Now इसको लेकर के भी बहुत किस्म के फ्रॉड्स आजकल क्रिएट हो रहे हैं, जहां fake voice messages, fake pictures create कर रहे हैं। तो ऐसे कुछ केसेस के बारे में बताएं कि क्या होता है इसके अंदर।
इसके अंदर जो हम सोशल मीडिया पे हमारे फ़ोटोज़ शेयर करते हैं या कहीं से भी, या तो हमारे स्पीच होते हैं, कहीं बात करते हैं, तो वो स्पीच वो लेके उसका क्लोनिंग करते हैं और दूसरे को भेजते हैं। उसमें देखने वाली बात वॉइस क्लोनिंग में ऐसी है कि जो हमारा मॉड्यूलेशन है स्पीच का, जो हमारे हम कहाँ रुकते हैं, कहाँ पॉज लेते हैं, artificial intelligence is not enough equip till today कि हमारा वो कैप्चर कर सके।
hmm hmm हम्म
वो आपके टोन जैसे टोन में बात कर सकेगा, लेकिन मैं बात करते करते कभी कैसे रुक जाता हूँ बीच में, कहाँ पॉज लेता हूँ, किस शब्द पे जोर देता हूँ, ये वो कर नहीं पा रहा।
हम्म हम्म ओके
अगर इस पे ध्यान दिया जाए तो आपके ध्यान में इमीडिएटली आ जाएगा कि this is
तो इसका मतलब जो अगर फाइनर पॉइंट्स पर अगर हम लोग ध्यान दें तो ये पकड़ में आ जाएगा कि कहाँ क्लोन हुआ है कहाँ नहीं क्लोन हुआ है।
ध्यान दे। राइट सर, राइट।
हम्म, तो लेकिन इसमें दूसरा पहलू ये भी है कि जब ये वॉइस कॉल आता है या फिर ये पिक्चर हम किसी और जगह पर किसी और फॉर्म में हम देखते हैं तो हम कैसे ट्रेस करें कि ये जो है कॉल करेक्ट आ रहा है या इनकरेक्ट है किसी फेक नंबर से आ रहा है या नहीं आ रहा है इसे कैसे ट्रेस करें?
जनरली ऐसे कॉल आते हैं तो पोटेंशियल फ्रॉड करके हमें दिखाई देता है फ़ोन पे।
ओके ओके
दूसरी बात, अगर ट्रू कॉलर पे आप देखते हो तो नाम किसी और का है और बात करने वाला अपना नाम कुछ और देता है, तो इसमें पता चल जाता है कि this is a hoax call या तो फ्रॉड कॉल।
हम्म। ये बहुत अच्छी बात आपने बताई। नहीं मैं तो इनफैक्ट व्यूअर से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने ट्रू कॉलर के नेम को और जो वो कॉलर अपना नाम बता रहा है इन दोनों चीजों को हर बार मैच किया करें। अगर उसमें आपको इनकंसिस्टेंसी दिखती है तो जैसा जो है सर ने अभी बताया I think we should just not pick up the call और even if you picked up the call please disconnect that call. आजकल एक नई चर्चा चालू हुई है डिजिटल अरेस्ट के बारे में। अब ये डिजिटल अरेस्ट क्या चीज है? क्योंकि मैंने फिजिकल अरेस्ट सुना था, पहली बार मेरे जिंदगी में मुझे जो है ये डिजिटल अरेस्ट के बारे में पता चला। हम लोग जो है वर्चुअली कैसे अरेस्ट हो सकते हैं, क्या होता है इसमें?
एक्चुअली डिजिटल अरेस्ट ऐसा कोई भी कॉन्सेप्ट लॉ में नहीं है, लीगल सिस्टम में नहीं है।
हम्म
This is a created creation of the fraudsters and the media
ओ
कि उसे कुछ ऐसे नाम दे दो, वेरी अट्रैक्टिव नेम, कि लोगों को भी लगे कि मैं सीधा साधा अरेस्ट नहीं हुआ था, डिजिटली अरेस्ट हुआ था।
हम्म
तो डिजिटल अरेस्ट ऐसे उसका how they work I will tell you कि वो पहले किसी आदमी पर इतने गंभीर आरोप कर देते हैं, उसको ईडी की, सीबीआई की, आने दूसरे दूसरे कोर्टों के नोटिस भेज देते हैं कि आप इसमें ये गलत काम कर रहे हो, जैसे आप चाइल्ड पोर्नोग्राफी देख रहे हो या चाइल्ड पोर्नोग्राफी की फिल्म आप बनाते हो, सेंड करते हो, या पार्सल भेजा है आपने, ये देखा ये देखा जाता है कि उसमें ड्रग्स है, फेक पासपोर्ट है या कोई करेंसी है, और उसको आदमी को इतना डराया जाता है और बाद में कहा जाता है कि अभी आपके ऊपर वारंट निकला है, आप घर से बाहर मत निकलिए, आप सिर्फ वीडियो कैमरा के सामने आपका वीडियो कॉल ऑन कीजिए और उसके सामने रहिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म ओ हम्म हम्म
तो वो that is a mind set created of that victim कि वो खुद को समझता है कि मैं इसमें अटक गया हूँ।
okay
This is a mind game, this is there is no digital arrest as such.
तो इसमें तो अगर इस तरीके से अगर माइंड गेम खेल रहे हैं तो I am sure इसके अंदर कुछ साइकोलॉजिस्ट भी इन्वॉल्व होंगे, क्योंकि unless until you understand the psychology of a person, आप इस तरह से किसी को ट्रैप ही नहीं कर पाएंगे।
नहीं कर पाएंगे। एग्जैक्टली you said कि उन्हें they they try to understand the psych psychological needs of a person and then they go for the digital arrest.
hmm.
Digital arrest में ऐसे बात है कि आपके ऊपर इतने गंभीर गुनाह किए जाते हैं कि आप उसी सोच में रहते हो। Suppose a senior citizen is there और उसको कहा जाए, आप, मैं एक हमारे एक मित्र है, बुजुर्ग मित्र है, उनके बारे में ही बात करता हूँ आपसे कि वो मेरे पास आए थे कि उन्हें ऐसे उनके ऊपर आरोप किए गए हैं कि वो पोर्नोग्राफी फिल्म देखते हैं, चाइल्ड pornography film देखते हैं।
हम्म, हम्म। My God, my God,
अभी वो जो व्यक्ति है, he is above seventy, secondly he is staying in a joint family, his children, his sons, his uh, daughter-in-law, grandchildren are staying together.
my God. Hmm,
उन्हें ये डर लग रहा था कि अगर उन्हें पता चल जाएगा तो मेरी क्या इज्जत रह जाएगी उनके सामने, मैंने तो ऐसे कभी किया नहीं, देखा नहीं।
hmm, hmm,
तो मैंने उनको समझाया this is a bogus call, ये सिर्फ आपको डरा।
okay.
लेकिन जब तक वो मेरे पास नहीं आए नहीं थे तब तक वो इसी विचारधारा में रहते थे कि अगर ये किसी को पता चल गया तो क्या हो जाएगा।
Hmm,
वो तो बोले कि ये सब करते करते मैं, मेरा कोई इमीडिएटली मेरा नाम पूछे तो मैं नाम भी नहीं बता पा रहा था, इतना मैं उसमें इंटेंगल हो गया था।
hmm, hmm,
And this is this is called और we can term it as a digital arrest, कि आपको इस मानसिक अवस्था में रखना कि आप अरेस्ट हो, किसी विचार में अरेस्ट हो, किसी थ्रेट में अरेस्ट हो, इसको ही डिजिटल अरेस्ट कहा जाता है।
okay.
There is no separate digital arrest, Indian law does not recognise any arrest और anything like this.
Okay, okay. So it's mostly a psychological state of mind.
It's a psychological state of mind.
और, अ, तो इसमें तो मेरा ख्याल है जो लोग, अ, इन्वॉल्व हो जाते होंगे या समहाउ जो है इस, अ, चीज में फंस जाते होंगे, तो वो तो शायद कमरे से भी बाहर नहीं निकलते होंगे।
Yes, they don't go even out, they don't go for bank bank work और any purchasing.
My God.
तो उनमें एक चीज मैं बताऊंगा दर्शकों को कि ये जो अगर आपको ऐसे कुछ होता है, they talk to your family members, don't be afraid.
Hmm,
बच्चों को मत बताइए, लेकिन आपके बेटे अगर बड़े हैं, आपके स्पाउस है, तो उनको बताइए कि मैंने ऐसे नहीं किया, लेकिन ऐसे गंभीर आरोप मुझ पर किए जा रहे हैं।
हम्म,
then they और tell to your friends, your classmates, your schoolmates और uh, आपके कलीग्स जो आप कहाँ पर नौकरी व्यवसाय कर रहे हो वहाँ पर कलीग्स रहेंगे, उसके साथ बात कीजिए कि ऐसे आ रहा, तो एक तो आपका डर निकल जाएगा और बाकी लोगों को पता चलेगा कि ऐसे हो सकता है।
hmm, हम्म, हम्म,
This is the only way out इसमें, इससे बाहर निकलने का।
हम्म।
अगर अब हम हमारे ही मन ही मन में ये सोचते रहेंगे then definitely it will go into a that circle. It's a vicious circle, we have to break it.
दोस्तों, आप देख रहे होंगे कि इस पॉडकास्ट के अंदर हमें कितनी ज्ञानवर्धक चीजें पता चल रही हैं। इतने एक्सपीरियंस्ड व्यक्ति जिन्होंने पूरी जिंदगी अलग-अलग रोल्स किए हैं। इनफैक्ट इनके साथ एक और बड़ी, बहुत बड़ी उपलब्धि ये भी है कि इन्होंने first cyber police station of Mumbai को एस्टैब्लिश किया था। तो कुछ हिस्टोरिकल चीजें भी हुई हैं जिसके लिए हमें सर का जो है शुक्रिया अदा करना चाहिए, क्योंकि जिस समय लोग Cyber Crime के बारे में सोचते नहीं थे उस समय इन्होंने पूरा पुलिस स्टेशन एस्टैब्लिश किया था। एक और चीज के बारे में हमें बताइए कि ये जो fake money deposited in your account, ये बहुत बड़ा मामला आजकल देखने को मिल रहा है। अ, क्या है इसमें, इसमें क्या तथ्य है, इसमें कितनी सच्चाई है और इसमें कितने लोग जो है ट्रैप हो रहे हैं?
इसका मोडस ऑपरेंडी मैं आपको बताता हूँ।
हम्म।
पहले ऐसे करते थे कि आपके अकाउंट में गलती से दस हज़ार बीस हज़ार रुपया भेज दिया जाता था और बाद में कोई तो आपको कॉल करता था कि भाई मेरे ये पैसे हॉस्पिटल में या मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, मेरा पैसा गलती से आपके अकाउंट में आ गया है, आप मुझे पैसे वापस दे दो। तो वो बोलता था कैसे वापस दे दूँ, I am से I am in Hyderabad और I am in some other city, मैं लिंक भेजता हूँ साहब जी प्लीज़ वो लिंक पे ये करके मेरा पैसा वापस दे। बहुत लोग वो करते थे क्योंकि मेरा पैसा नहीं है, मुझे आने वाला पैसा है, I am not due oh this money, तो मुझे ये पैसा वापस तो करना है, तो ऐसे कर देते थे। इसमें एक डॉक्टर साहब है, उनको ऐसे रोज़ बीस हज़ार ऐसे अस्सी हज़ार रुपये चार दिन तक आते रहे और उनको बाद में कॉल आने लगा कि साहब हम मैं हैदराबाद से बात कर रहा हूँ, मेरा अकाउंट से पैसा गलती से आपके अकाउंट में आ गया है तो वापस कर दीजिए।
ओ।
He did some initial investigation, तो हैदराबाद के एक कोऑपरेटिव बैंक से वो पैसा आ रहा था उनके अकाउंट में। सो you are sceptical कि क्या मैं पैसे कैसे वापस कर दूँ, तो ही गॉट स्केयर्ड। तो उन्होंने उनके भाई से बताया, भाई को बताया, उनके भाई by way grace of God he was my classmate, so he contacted me.
oh.
तो मैंने उन्हें कहा अगर अभी फ़ोन आता है तो उनको कह दीजिए कि आप हमारा नज़दीक का पुलिस स्टेशन है उधर आ जाइए, मैं आपको कैश चेक जैसे भी चाहिए मैं आपको रिटर्न कर दूंगा, and I will keep a record with the police station कि मेरे अकाउंट में ये पैसे आ गए थे, ये मेरे पैसे आने वाले नहीं थे, ये मेरे पैसे नहीं है, तो ये पैसे मैं इन्हें वापस कर रहा हूँ।
ओके।
You inform your bank also कि ये मेरा पैसा नहीं है, you please return it. अभी वो जो डॉक्टर साहब थे उनसे मैंने बात की कि भाई हमें तो ऐसा पैसा कभी नहीं आया, आपके अकाउंट में क्यों आ गया?
हम्म।
उनके अकाउंट में उस समय पर More than four crores S B account में थे।
Four crores.
Yes, the reason was that he was constructing a new hospital and he wanted some money at his disposal.
Okay. Hmm.
तो ये बात अगर फ्रॉडस्टर को पता चल गई है कि इनका अकाउंट में एस बी अकाउंट में कितने पैसे हैं, that is very scary.
Hmm.
तो वहाँ इन फ्रॉडस्टर का नेटवर्क कहाँ तक फैला हुआ है आप सोच सकते हो। अभी ये तो पैसे आते थे और लोग फंस जाते थे। अभी तो ऐसे एसएमएस आते हैं कि one thousand rupees by mistake is deposited in your account.
Hmm.
Actually आप अकाउंट चेक करो स्टेटमेंट, तो पैसे आए हुए नहीं है, पैसे आए नहीं है, फिर भी वो लोग बोलते हैं कि मेरा पैसा वापस करो।
Hmm. Hmm.
तो बहुत सारे लोग फंस भी जाते थे इनिशियली, लिंक पे क्लिक करते थे, that link is screen sharing app, आपके मोबाइल पे या आपके लैपटॉप पे वो स्क्रीन शेयरिंग ऐप एस्टेब्लिश हो जाता था और आपसे आपका जो जितना भी कामकाज उस पर चलता है उसको फ्रॉडस्टर को पता चल जाता था।
Hmm.
अभी नेक्स्ट लेवल पे वो लोग फ्रॉडस्टर आ गए हैं कि अभी किसी को एसएमएस आता है कि आपके अकाउंट में हज़ार रुपये आ गए हैं, आप बोलते हैं मैं मेरे अकाउंट में नहीं आए, मैं कोई रिटर्न नहीं करूँगा।
ओके. Hmm.
किसी दूसरे रिमोटली प्लेस पुलिस स्टेशन का आउट ऑफ द स्टेट आपके बैंक को लेटर आता है कि ये अकाउंट फ्रीज कर दीजिए और आपका अकाउंट फ्रीज किया जाता है।
Hmm. Hmm. ओके. Okay.
And it has happened, account freeze किया जाता है और आप अगर बैंक में जाए तो बैंक बोलती है किसी दूसरे राज्य से एक पुलिस स्टेशन का लेटर आया है कि आपके आप, आप, आपके अकाउंट में कोई तो पैसा फ्रॉड Cyber Crime का proceeds have come to your account, इसलिए हमने वो फ्रीज करके रखा है।
Hmm. Hmm.
Now imagine कि एक आदमी जो बॉम्बे में बैठा है, अगर बिहार के या यूपी के किसी पुलिस स्टेशन से, रिमोटली प्लेस पुलिस स्टेशन से अगर लेटर आया है, the bank even don't, the basic thing is that bank has to confirm कि ये पुलिस स्टेशन कौन सा है, वेरीफाई तो करना है।
हाँ, वेरीफाई तो उन्हें करना चाहिए।
सेकेंडली, कौन से क्राइम के प्रोसीड्स है ये,
हम्म।
मेरे अगर लेजिटिमेट ड्यूज मुझे मिल रहे हैं और वो क्राइम के प्रोसीड्स है तो I am not involve in the crime.
Hmm.
तो ये भी बैंक को सोचना है। तो बैंक अकाउंट फ्रीज करने के बाद the either the person, the bank tells the person जो जिसका अकाउंट है कि आप वो पुलिस स्टेशन जाइए और उनसे लेटर एनओसी लेके आइए।
हम्म।
It is practically not possible to go to that place, वहाँ पर जाना और उनसे लेटर लेके आना। And most of the cases it is seen that it's it itself is a bogus letter received by the banks.
Okay, okay.
तो ये तो नहीं होना है। And secondly, recently some rulings are there from one from some high court that total account can be can't be frozen.
Hmm. Hmm.
पूरा अकाउंट आप फ्रीज नहीं कर सकते, only the disputed amount can be stop transaction कर सकते हैं।
Okay. Understood, understood.
Yes. And secondly, thirdly, अगर अकाउंट फ्रीज करना है total account, then there has to be a court order.
Okay,
Merely on the police letter account cannot be kept freeze for longer time.
Okay, so basically अगर पुलिस स्टेशन से उन्हें लेटर मिलता भी है तो वो अकाउंट को फ्रीज नहीं कर सकते हैं।
Account they have to verify, they have to verify.
Okay, okay, but post verification can they freeze और they can not?
If the court order is there, they can freeze.
Okay, so which means the police letter has to be accompanied with a court order.
It has to follow the court order. The court order uh, followed by the court order.
Okay, it has to follow the court order. Okay, okay, understood, understood. Because ये टेक्निकलिटीज हम सभी लोगों को पता नहीं रहती हैं और हम लोग कई बार इस ट्रैप में फंस भी जाते हैं। और मेरा ख्याल है बैंकर्स को भी इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उनको वेरीफाई करके ही फ्रीज करना है, वरना एक इनोसेंट आदमी उसके ट्रैप में फंस जाएगा और वो फिर उसको सॉल्व करने में बहुत समय लगेगा। एक और चीज आजकल बहुत सुनने को मिल रही है जो कि किसी एक एक average person on the street के लिए समझना बड़ा डिफिकल्ट हो रहा है, वो है फेक अरेस्ट नोटिसेस का। आजकल ये भी सुनने में आ रहा है कि ये भी एक cyber fraud है, फेक अरेस्ट नोटिस आना शुरू हो गया है।
जी।
थोड़ा इसके बारे में बताएं।
फेक नोटिस अरेस्ट तो बहुत लोगों को आ रहे हैं आजकल। कोर्ट ऑर्डर आ रहे हैं कि आपके अगेंस्ट वारंट निकला है, आपको अरेस्ट किया गया है।
ओके, ओ
ये notices CBI director, enforcement director, इनकी fake signature, fake names Mumbai police commissioner के नाम से निकला हुआ है
ओ ओके,
फेक अरेस्ट वारंट। या तो फिर ऐसे होता है किसी कोर्ट का ऑर्डर है कि आपको अरेस्ट किया गया है, आपके अगेंस्ट वारंट निकला है, but it is signed, means the fake signature is not that of CBI director, ऐसे तो नहीं होता है।
मिनिमम किसी के पास मैजिस्टेरियल पावर्स होने चाहिए तभी वो अरेस्ट वारंट इशू हो सकता है।
लेकिन अरेस्ट वारंट का भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अरेस्ट वारंट डायरेक्टली आपको नहीं भेज सकता वो कोर्ट।
ओ
अगर यूपी के या गुजरात के कोर्ट ने वारंट निकाला है आपके खिलाफ, that warrant comes to your local police station, the local police station will execute it.
okay, oh this is important viewers. Again मैं बोल रहा हूं कि ये पॉडकास्ट में आपको बहुत मजा आएगा। कुछ बड़े फाइनर पॉइंट्स आज जो है सर के थ्रू हमें पता चल रहे हैं। सो अगर even if there is a court order which is coming, it can not come to you directly, it has to go to the local police station and then only the police station will come to you and then you can you can you know follow that court order.
Secondly, arrest भी करने को डायरेक्टली आ जाते हैं outside police, they cannot directly arrest you, they have to approach the local police station, they have to make entry there, they have to take their help and come to your place, either for executing the warrant, summons, notice, or immediate effect, uh, arrest.
Okay,
So local police station has to be kept in loop.
If they are coming without uh, uh, registering it at the local police station, that is illegal.
Okay, एक छोटी चीज और और बताएंगे कि अगर इस टाइप के अगर अरेस्ट वारंट्स अगर इशू हो गए और अगर लोकल पुलिस स्टेशन लेकर के भी आ जाता है, तो meri saheli एक महिलाओं के लिए काफ़ी कुछ करता है, ये चैनल भी उस पर काफ़ी फोकस्ड रहता है इन इश्यूज पर। तो अगर किसी महिला के लिए कोई अरेस्ट वारंट अगर किसी पुलिस स्टेशन से अगर रात में आ जाए तो क्या उससे पुलिस स्टेशन में ले जाने के लिए बाध्य किया जा सकता है?
नहीं नहीं। सनसेट से लेके सनराइज तक no lady can be arrested unless if if at all she is to be arrested for serious crimes, then we have to quote the reasons why it is necessary.
Okay,
अगर वो कहीं भाग जाने वाली है, if she is absconding, going to abscond, और अगर कोई और गुनाह करने वाली है तो ही ये कर सकते हैं। Otherwise in normal cases a lady cannot be arrested during night time.
और मैंने एक चीज और सुना था कि क्योंकि आप तो इसी पेशे से हैं, कि किसी भी लेडी को अगर अरेस्ट करना भी है तो एक लेडी पुलिस ऑफिसर की जरूरत होती है।
जी, लेडी पुलिस officer, यस यस, किसी lady
ये क्या ये ये क्या लॉ है? तो without lady police officer आप किसी को अरेस्ट नहीं कर सकते किसी लेडी को।
इमीडिएटली अरेस्ट नहीं करते। We have to call for lady officer if if you have to detain somebody.
Okay, Hmm
किसी केस में ऐसे हो जाता है that lady is involved in many serious crimes, we cannot let her go, but we cannot arrest her, so we detain her at the place.
hmm
We immediately call help uh, from uh, another police station, another police station or nearby police station.
another some other lady officer has to come.
Lady officer will come and then she will arrest her.
Okay okay, तो ये तो कानून में बहुत अच्छा प्रावधान है, क्योंकि कई बार हम लोगों ने केसेस भी सुने हैं जिसमें मेरा ख्याल है पुलिस महकमे का भी काफी नाम खराब होता है।
जी
बट अगर इस तरह की चीजें हैं तो मेरा ख्याल व्यूअर्स को भी पता होना चाहिए कि इसका कोई मिसयूज कर भी नहीं सकता है।
जी,
मेरा ख्याल है लॉ का भी जानकारी हम सभी लोगों को होना चाहिए इस तरह, क्योंकि इन सब चीजों का अगर हमें पता रहे तो हमें किसी बात का भय, डर या कोई फियर की जरूरत ही नहीं है।
होना चाहिए।
एक और चीज समझना चाहूंगा मैं, आजकल बहुत सारे ईमेल्स या एसएमएस आते रहते हैं केवाईसी अपडेट के लिए। नाउ इसमें दो टाइप के एसएमएस होते हैं, एक जो कुछ केवाईसी रियल अपडेट के लिए आते हैं और कुछ केवाईसी फ्रॉड वाले भी।
हम्म।
तो थोड़ा ये फ्रॉड के बारे में बताएं और कैसे कोई आदमी डिफरेंशिएट करे कि कोई रियल केवाईसी अपडेट का कौन सा मैसेज है और कौन सा फ्रॉड का एसएमएस है।
जनरली आपके बैंक से जो आते हैं ऑफिशियल साइट से, वो केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए आते हैं, अपडेशन के लिए आते हैं। तो केवाईसी ऑनलाइन भी आप अपडेट करते रहो, लेकिन जो ईमेल, अगर ईमेल या एसएमएस पे लिंक दिया है उस पर क्लिक करके कभी नहीं करना KYC update. You go to the bank site and then update your KYC. Now the Reserve Bank has come out with a new circular कि आपको एवरी ईयर केवाईसी अपडेट करने का जरूरत नहीं है।
Very good.
You just go to your bank and tell them that my previous KYC is still in force, मुझे there is no change in my address or any other KYC details.
Hmm.
So just you have to verify my previous KYC is still in force. तो आपको
Is is it valid only for the government banks और प्राइवेट बैंक्स पर भी ये नियम है?
प्राइवेट बैंक्स भी Reserve Bank issues circular to all banks.
Okay okay so Reserve Bank के लिए इन दोनों में कोई डिफरेंशिएशन नहीं है whether it is a private bank और a PSU bank it is treated equally. India के अंदर एक बहुत बड़ा तबका है जो हर समय जॉब सर्च भी करता रहता है और बहुत सारे लोगों को जॉब की रिक्वायरमेंट भी रहती है। नाउ ऐसे बहुत सारे ऑनलाइन जॉब फ्रॉड्स के बारे में भी हमें पता चल रहा है। तो ये ऑनलाइन जॉब फ्रॉड्स कोई कैसे करेगा? क्योंकि अगर मान लीजिए किसी को जॉब अगर चाहिए या कोई जॉब देने वाला है, ये दोनों अगर करेक्ट है तो इसमें फ्रॉड कैसे हो सकता है?
Online job fraud के लिए डिफरेंट साइट्स, बोगस साइट्स बनाए जाते हैं जिसमें जॉब सीकर जो है वो फंस जाते हैं।
ओ
एंड जॉब सीकर क्यों फंसते हैं कि वो भी सोचते नहीं है। इसका मैं एक उदाहरण दूंगा जो केस मैंने इन्वेस्टिगेट किया था। एक बच्चे ने केटरिंग में डिप्लोमा किया और उसे एक लंदन के बड़े होटल का मैसेज आ गया कि आपको कुछ मिलियन पाउंड्स का जॉब हम दे रहे हैं।
My God, उसे तो लगा होगा जैसे उसकी लॉटरी लग गई है।
और उन्होंने लॉटरी लग गई और उन्होंने कहा था for visa and other processing you have to pay so much amount.
Oh
He was he came from a lower middle class family, his father was not a very rich man. तो उन्होंने कहाँ से पैसे जुटाए और पैसे भरते गए।
हम्म
He paid nearly 18 lakh rupees.
18 lakh rupees,
18 lakh rupees and with the uh, thinking that he will get that job.
my God, my
अभी उन्होंने ये सोचना था कि इसने इंटरव्यू नहीं दिया था उसका, सडनली वो कैसे सिलेक्ट हो गया। Secondly, I am not, I don't want to insult his qualification, but a diploma in catering, can he get a job of such a high ranking salary?
valid point sir. I I think एकदम सही बात आपने बोली है कि अगर एक सिर्फ एक डिप्लोमा से क्या किसी को लंदन में जॉब मिल जाएगा, थोड़ा इसके बारे में भी हमें सोचना चाहिए।
This we have to consider. सोचना Yes, तो हमारी एजुकेशन क्या है, हमारा एक्सपीरियंस क्या है, एज अगेंस्ट that मुझे कौन सी जॉब मिल रही है, whether they are true people, genuine people or a fraud company or a shell company, we have to verify that.
Valid point sir, I completely agree with you.
ये सब करके ही बाद में आगे बढ़ना है। और सेकेंडली ऐसी बात है, जब मुझे कोई नौकरी देता है तो I don't have to pay anything to him.
Hmm
मैं ज्वाइन करूंगा फिर मुझे सैलरी मिलेगी और माय रेम्यूनरेशन मिलेगा।
hmm
यहाँ तो वो लोग पैसे पहले से ही पैसे मांगने चालू कर देते हैं, आपका वीज़ा का काम है, वो होना है। इवन they said आपका यहाँ से अगर लंदन आना है तो आपको रिजर्व बैंक का क्लियरेंस लगेगा, उसके लिए भी हम करेंगे, वो भी पैसा आप भर दो।
hmm hmm
So one has to think over it.
hmm
Many people just they get carried away कि मुझे इतने वो खुश हो जाते हैं कि मुझे I have been selected और इसमें वो फंस जाते हैं।
हम्म।
तो ये सोचना है कि अगर हमें कोई जॉब दे रहा है तो मुझसे पैसे क्यों मांगेगा वो?
सही बात है जो आपने बोला। इनफैक्ट हो सकता है कि कोई किसी में कोई बहुत ही मेरिटोरियस स्टूडेंट होगा, या अगर मान लीजिए उसके अंदर जो है सचमुच कोई ऐसे एक्स्ट्रा स्किल्स होंगे जिसमें कि डिप्लोमा के बाद भी उसे जॉब ऑफर लंदन का आया हुआ है, तो उससे फिर भी वेरीफाई तो करना ही होगा। बगैर वेरिफिकेशन 18 लाख रुपीस देना, मतलब ये कितना बड़ा ट्रैप रहा होगा और कितने मतलब कितने आसानी से उन लोगों ने इनको भी साइकोलॉजिकली मैनिपुलेट करके ट्रैप कर लिया।
ट्रैप कर दिया, मैनिपुलेट करके। करेक्ट।
तो रविंद्र जी, एक चीज जो आजकल बहुत ज्यादा कॉमन आ रही है, क्योंकि इंडिया की जनसंख्या इतनी ज्यादा है कि शादियां भी बहुत होती हैं। अगर शादियां होंगी तो मैट्रिमोनियल्स भी होंगे, लेकिन उसके साथ साथ मैट्रिमोनियल फ्रॉड्स भी आ गए हैं। अब ये मैट्रिमोनियल फ्रॉड्स आ गए हैं, थोड़ा इसके ऊपर प्रकाश डालिए।
मैट्रिमोनियल फ्रॉड्स के बारे में ऐसा है कि I have seen, हमने देखा है कि कई बार वो मैट्रिमोनियल साइट हैक करते हैं और उसमें से फ़ोन नंबर्स या कॉन्टैक्ट डिटेल्स लेके कांटेक्ट करते हैं, या तो खुद को रजिस्टर करते हैं वहाँ पर झूठी इन्फॉर्मेशन देके। और इसमें ऐसे होता है कि जिनकी शादी होने वाली है या शादी के लिए जो ट्राई कर रहे हैं वो इसमें फंस जाते हैं। जैसे मैंने जॉब रैकेट के बारे में कहा वैसे ही होता है। एक लेडी डॉक्टर थी, around thirty five years of age, पैंतीस साल की थी, और उन्होंने उनको एक अलायंस के लिए मैसेज आ गया दैट जो आदमी था, जो लड़का था, वो कहीं दूसरे देश में था और वहाँ पर बड़ा बिजनेस था उनका। और ऐसे करते करते वो बातें करने लगे, दोनों एक दूसरे को पसंद आ गए। पर ये लड़की ने ये देखा नहीं कि ये जेन्युइन है या नहीं, उसके इंडिया में तो कोई कॉन्टैक्ट या उसके कोई रिलेटिव्स नहीं थे, तो वो वेरीफाई करना बहुत मुश्किल था उनके लिए।
हम्म। हम्म।
तो वो जो सामने वाला आदमी था वो उनसे पैसे मांगने लगा, पैसे इसलिए कि तुम्हारा वीज़ा कराना है, तुम्हारा आरबीआई का क्लियरेंस लेना है, तुम्हारा इनकम टैक्स क्लियरेंस लेना है।
ओ।
और जो लड़की थी वो इतनी एनग्रोस हो गई उसमें, उसमें मिल गई कि उन्होंने पैसे देने चालू कर दिए वो लड़के को।
हम्म। हम्म।
Nearly forty lakhs he paid, forty lakhs, yes.
40 lakhs, my God.
और जब भी उनके पास पैसे ख़त्म हो गए तो उन्होंने उनके भाई से पूछा कि मुझे थोड़े पैसे चाहिए। वो एक ही बिल्डिंग में रहते थे, वो रिच फैमिली से थी, एक ही बिल्डिंग में भाई बहन सभी माँ पिताजी रहते थे।
ओके.
तो उन्होंने भाई को बोला मुझे थोड़े पैसे चाहिए। तो भाई ने पूछा क्यों चाहिए पैसे? तो उन्होंने बोला ऐसे ऐसे एक लड़का शादी के लिए तैयार हो गया है, उसके लिए पैसे चाहिए। तो उनके भाई को संशय आ गया कि ये गलत है, डाउट आ गया उनको।
तभी उन्होंने तहकीकात की तो पता चल गया ये फ्रॉड था, ऐसे नाम का कोई आदमी उस देश में था ही नहीं।
ओ गॉड।
लेकिन उन्होंने उसने अपना प्रोफाइल, बोगस प्रोफाइल क्रिएट किया था और वो मैट्रिमोनियल साइट पे आ गया था। तो ये लड़कियों को या लड़कियों को दोनों को ये साव, सावधानी बरतनी पड़ेगी कि जो फ्रॉड है या कैसे है, अगर पैसे मांगता है तो क्यों पैसे मांगता है, ये सब देखना पड़ेगा।
तो ये तो वापस उसी पॉइंट पर आता है जो आप अभी थोड़ी देर पहले हमें बता रहे थे कि अवेयरनेस होना और जागरूकता होना बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है किस पे विश्वास रखे, ये जागरूकता होना। जैसे मैंने पहले कहा कि ट्रस्ट फ्रॉड है ये, विश्वास कहाँ पर रखते हो वहीं फंसाए जाते हो। तो विश्वास कहाँ पर रखना है, किस हद तक विश्वास रखना है, और थोड़ा दिमाग से सोचना है कि अगर कोई भी अपने को ऑफर आता है, या तो मैट्रिमोनी का रहे या जॉब का रहे या बिजनेस अपॉर्चुनिटी रहे, whether how how far it is viable, viable कितना है वो देखना बहुत आवश्यक है।
और ये जो मैट्रिमोनियल साइट्स होते हैं जहां इस तरह के fraudsters अपना डिटेल्स देते हैं, तो क्या मैट्रिमोनियल साइट्स कोई बैकग्राउंड चेक नहीं करती हैं?
बैकग्राउंड चेक करती रहेंगी, लेकिन मेनी मैट्रिमोनियल साइट्स ऐसे है कि जहाँ पर वो बैकग्राउंड चेक नहीं करते, whatever details you give they accept it.
Okay okay, so it is more like a advertisement portal, मतलब ये किसी एक एडवर्टाइजमेंट पोर्टल जैसा है।
Correct, पोर्टल जैसा है।
ओके, आजकल बहुत सारे लोग प्रॉपर्टी में भी पैसा लगा रहे हैं इन्वेस्टमेंट के लिए और खुद भी रहना चाहते हैं उसके लिए भी।
यस।
और आजकल बहुत कुछ ऑनलाइन प्रॉपर्टी के भी फ्रॉड्स के बारे में सुनने को मिल रहा है, थोड़ा इसके बारे में बताएं।
प्रॉपर्टी के बारे में भी फ्रॉड्स हो रहे हैं, जैसे कि कोई इंडियन आर्मी का या किसी इंडियन नेवी का आदमी बोलता है कि मुझे प्रॉपर्टी खरीदनी है या बेचनी है, तो we have to personally verify कि ये आदमी सही है या गलत है। सिर्फ ऑनलाइन पेमेंट या ऑनलाइन देख के ये काम नहीं होना चाहिए, क्योंकि there is no personal touch इसमें, तो ये देखना चाहिए। इसमें फ्रॉड कैसे होते हैं, थोड़ा अलग उदाहरण है, लेकिन वो उदाहरण इस पर लाइट डाल सके ऐसा है। दिल्ली के एक आदमी को एक रेयर बर्ड उसके पास था, उसे वो बेचना था, तो उसने एडवर्टाइजमेंट दी कि मुझे ये रेयर बर्ड बेचना है।
ओके,
उसे एक फ़ोन आ गया कि भाई आपका जो बर्ड है हम खरीदने को तैयार है, आपका अकाउंट वो दिए, मैं अकाउंट में पैसे जमा कर देता हूँ। तो उन्होंने अपना अकाउंट दे दिया उसे, उनके अकाउंट में पैसे आ गए। तो उन्होंने सामने वाले से फ़ोन आ गया, सामने से फ़ोन आ गया कि आपके अकाउंट में पैसे आ गए, अभी मेरा आदमी आएगा टेम्पो लेके, वो बर्ड आप उस, उसको दे दीजिए। तो कुछ ही देर में टेम्पो आ गया, उनका ड्राइवर था, उन्होंने वो बर्ड ले लिया अपने तावे में और निकल गया।
देखने वाली बात इसमें ऐसी है कि ये जो उनके अकाउंट में जो पैसे आए थे, ये किसी cyber fraud प्रोसीड्स के पैसे थे।
ओ
उन्होंने ये वेरीफाई करने था कि जो आदमी खरीद रहा है उसका नाम पता क्या है, उसके क्रेडेंशियल्स क्या है, उसका केवाईसी क्या है, उसका आधार नंबर या तो पैन कार्ड नंबर लेना चाहिए था, उसका बैंक अकाउंट क्या है। सेकेंडली, जो आदमी टेंपो लेके आया था वो कौन है, टेंपो का नंबर तक उन्होंने नहीं लिया था।
हम्म।
तो इसमें तो पूरे संशय के घेरे में फिर गए, वो आ गए थे। तो ऐसे नहीं होना है। जैसे प्रॉपर्टी डीलिंग में भी ऐसे होता है कि कोई तो आदमी फ़ोन करके बोलता है या कम्युनिकेट करता है कि मैं इंडियन आर्मी से हूँ और मैं फ्लैट रेंट पे लेना चाहता हूँ या ख़रीदना चाहता हूँ, आप आपका अकाउंट दे दीजिए, मैं उसमें पैसे डाल देता हूँ, आपको मिल जाएगा। लेकिन जिस आदमी ने वो प्रॉपर्टी देखी ही नहीं है, वो किस, आप क्यों सोच रहे कि वो खरीद लेगा या रेंट पे लेगा? तो इसमें फ्रॉड बहुत सारे आ रहे हैं, फ्रॉड बहुत सारे आ रहे हैं, तो आपको इसमें सावधानी बरतनी पड़ेगी कि वेदर द पर्सन जो आदमी ले रहा है या बेच रहा है वो जेन्युइन आदमी है, उसके Aadhaar card, KYC detail, PAN card या उसका करंट लोकेशन क्या है, ये सब वेरीफाई करना है और फिर बाद में ही डीलिंग करना है।
सही बात, सही बात है ये।
इजी जाता है, इजी होता है, इसलिए बहुत सारे लोग ऑनलाइन पसंद करते हैं। That saves time, time save हो जाता है, उसमें दिक्कतें भी कम हो जाती है, लेकिन फ्रॉड के चांसेस भी जास्ती रहते हैं। तो वेरीफाई करना बहुत आवश्यक है।
तो इसका मतलब ये भी हुआ कि अगर हमारे पास पैसे आ रहे हैं या जा रहे हैं, दोनों पर हमें नजर रखना जरूरी है। और स्पेशली जब जा रहे हैं तो हम तो वैसे भी चौकन्ना हो जाते हैं, लेकिन आते समय भी हमें उतना ही चौकन्ना रहना चाहिए।
चौकन्ना हो जाते हैं। यस, एंड सेकेंडली, पैसे जब जाते हैं तब भी मोस्ट ऑफ द टाइम अपना कंट्रोल रहता है, मैं किसी को पैसे भेज दूँ या इस पर, लेकिन जो पैसे आते हैं आज तक अपने उस पर बैंक में कंट्रोल नहीं है।
हम्म।
अगर आपके अकाउंट में कुछ पैसे आ गए तो आने के बाद आपको पता चलता है कि किसी ने, मैं आपके अकाउंट में ऑनलाइन भी पेमेंट कर सकता हूँ, क्रेडिट कर सकता हूँ या बाय चेक पेमेंट भी कर सकता हूँ। So you have no control, आपका कंट्रोल नहीं है आने वाले पैसों पर। लेकिन पैसे लेकिन पैसे जो आते हैं अपने अकाउंट में, अगर वो आपके लीगल ड्यूज़ नहीं हैं तो आपको इनकम टैक्स को और पुलिस को या तो साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल को इमीडिएटली रिपोर्ट करना चाहिए कि ये मेरा पैसा आने वाला नहीं था, ये किसका पैसा आया है मुझे मालूम नहीं, या तो अगर मालूम है तो इसने क्यों पैसा दिया है, ये गलत पैसा है मेरे अकाउंट में आया, ये आपको इन्फॉर्म करना ही चाहिए
बहुत अच्छी बात बताई आपने। अच्छा। हम्म। और कितने समय में हमें इन्फॉर्म कर देना चाहिए?
As early as possible.
Okay।
समय की कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन ऐसे होता है कि बहुत सारे लोग हर रोज़ तो हम जाके बैंक स्टेटमेंट नहीं देखते, कभी-कभी बैंक में पैसे आ जाते हैं या जाते हैं, उसके एसएमएस भी कभी-कभी नहीं आते बैंक से, सो वी आर अनअवेयर.
हम्म।
लेकिन जब भी तहकीकात होती है, इन्वेस्टिगेशन होता है, तभी ये देखा जाता है कि ये एक ही ट्रांजैक्शन है या ऐसे बार बार ट्रांजैक्शन हो रहे हैं।
हम्म।
ये पुलिस देखती है, that is very important. एक बार आपके अकाउंट में हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार आ गए, इसका मतलब ये नहीं कि आप क्रिमिनल के साथ जुड़े हुए हो।
हम्म हम्म।
ये तो आपका तो कंट्रोल है नहीं आने वाले पैसों पे, तो ऐसे हो सकता है।
हम्म।
But we have to as soon as हमको पता चलता है कि पैसे ऐसे आ गए जिस पे मेरा हक नहीं है या मेरे आने वाले ड्यूज़ नहीं है, तो we have to report it immediately.
Okay, ये बहुत अच्छी बात बताई आपने। जी। एक और चीज़ पर मैं आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहूँगा। बहुत सारे ऑनलाइन इंश्योरेंस फ्रॉड्स के बारे में सुनने को हमें मिल रहा है और इसके ऊपर भी थोड़ा हमें बताएं, क्योंकि I am sure कि आपके जिस समय आप सर्विस भी कर रहे थे और उसके बाद भी जब आप आजकल वेरियस सेमिनार्स में जाते हैं, बहुत सारे लोगों को एड्रेस करते होंगे, तो ये क्वेश्चन आता होगा।
जी। इजी इंश्योरेंस निकलता है, वन मिनट में इंश्योरेंस, ऐसे एड्स भी बहुत आते हैं, लेकिन इंश्योरेंस लेते वक्त हमें भी ये सोचना है कि वो जेन्युइन साइट है या नहीं है। किसी ने एडवर्टाइजमेंट करके आपको भेज दिया कि यहाँ पर आप इंश्योरेंस करा सकते हो, तो वो लिंक पे जाके क्लिक नहीं करना। Maybe that is a trap, screen sharing app हो सकता है और आपके पूरे पैसे जा सकते हैं। So we have to take care while taking insurance as well. विशेषतः आजकल के यंग जनरेशन को ऐसे हो गया है कि बिना कष्ट किए ये सब आसानी से हो जाता है, <laughs> इसी में वो फंस जाते हैं। इंश्योरेंस के फ्रॉड वगैरह जो है ये थोड़े सीनियर सिटीज़न बहुत कम इसमें ट्रैप होते हैं, क्योंकि वो दस बार सोचते हैं because they are limited resources, तो वो सोचते हैं।
हम्म,
लेकिन यंग जनरेशन सोचती नहीं है, मेरा बैठे बैठे काम हो गया, इसमें वो खुश रहते हैं और इसमें फंस जाते हैं।
हम्म, पॉसिबली ये जो है चूंकि उनको ईज पर फोकस रहता है, तो इसमें कई बार जो है मिस हो जाता है नहीं, मैं समझ सकता हूँ।
इस पर फोकस रहता है, मिस होता यस।
आजकल व्हाट्सएप पर भी जो है काफ़ी फ्रॉड्स हो रहे हैं। आ, मेरे पास भी एक, कुछ बार ऐसा हुआ है कि एक इंटरनेशनल नंबर से कॉल आ रहा था, कभी प्लस नाइन टू रहता है, कभी कोई कोई हांगकांग का कोड रहता है, इस टाइप के रहते हैं। तो इसके बारे में थोड़ा बताएं कि ये क्या होता है एग्जैक्टली और ये फ्रॉड्स करते कैसे हैं?
इंडिया का कोड है प्लस नाइन वन, पाकिस्तान का कोड है प्लस नाइन टू। तो जब भी प्लस नाइन वन छोड़ के कौन से भी कॉल आते हैं, अगर आपको मालूम है कि आपका कोई रिश्तेदार दूसरे कंट्री में है, वो कॉल कर रहा है, अननोन कॉल जो रहते हैं जो आपके पास सेव नहीं है, वो एक तो आप रिसीव मत कीजिए, या तो अगर रिसीव हो गया then don't, तो डरिए मत, या तो इन्फॉर्मेशन शेयर मत कीजिए उस पर। ये बोगस कॉल रहते हैं, फ्रॉड कॉल रहते हैं, ये तो इस पर इधर धमकाया डराया जाता है, या तो वो आपकी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं आपसे। तो बाहर से जो कॉल आते हैं उसके ऊपर ध्यान देना है। अभी डायरेक्टली भी कॉल आते हैं या नहीं आते तो वी ओ I P भी कॉल आ सकते हैं, वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो उसमें फ़ोन नंबर तो डिस्प्ले नहीं होता है, लेकिन ये जो कॉल आते हैं we have to be very cautious to answer. उनको जब रिप्लाई करते हैं, रिस्पॉन्ड करते हैं, कॉशियस रहना चाहिए। कभी कभी ऐसे होता है व्हाट्सएप पे कि किसी दूसरे का व्हाट्सएप हैक किया जाता है और उसके वो, वो नए व्हाट्सएप पे भी वीडियो कॉल ये आ सकते हैं।
ओके। ओके।
हाँ, तो जैसे एक व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल आ गया, उसमें अचानक से कोई लड़की सामने आ जाती है और वो अपने कपड़े उतारने लगती है, so we have to immediately switch it off.
हम्म। Okay.
कोई लोग क्या है ऐसे क्यूरियोसिटी में आगे देखते गए तो actually they are capturing your photo also and that girl's photo also. वो थोड़ा मॉर्फ कर देते हैं एक दूसरे में और वो ऐसे दिखाते हैं कि you are actively involve in that activity, और फिर आपको एक्सटॉर्शन का या ब्लैकमेलिंग का कॉल आना चालू हो जाता है।
Okay.
तो ऐसे कॉल अगर व्हाट्सएप पे आते हैं तो इमीडिएटली डिस्कनेक्ट करना यही एक ही उपाय है। उस और दूसरी बात ऐसी है कि बहुत सारे लोग अपना, मैंने मेरा फ़ोन नंबर है, सिम कार्ड है, वो अपडेट नहीं कराते, रिन्यू नहीं कराते, जैसे आ, उसका वैलिडिटी ख़त्म हो गया तो that is given to some दूसरे किसी आदमी को दिया जाता है और वो उस पर व्हाट्सअप चालू करता है तो उसको कोड आ जाता है उसका और वहाँ पे चालू हो जाता है।
हम्म।
आपके पूरे कॉन्टैक्ट्स, आपके पूरे ग्रुप्स वहाँ पर चले जाते हैं उसके व्हाट्सएप पर। तो ये आ, सावधानी हमें लेनी ही होगी।
तो इसका मतलब बार बार मोबाइल नंबर चेंज करना भी एक खतरे के लिए जो है आमंत्रित करना है।
राइट सर।
एक और चीज के बारे में मैं आपसे समझना चाहूंगा,
हम्म।
आजकल आइडेंटिटी थेफ्ट के बारे में काफी सुना जा रहा है।
जी।
आइडेंटिटी थेफ्ट करके और उसके बाद लोगों को धोखा दिया जाता है।
हम्म।
अब ये क्या होता है, इसके बारे में थोड़ा बताएं।
आइडेंटिटी थेफ्ट ऐसे है कि मैं दूसरे की पहचान चुरा लेता हूँ।
ओके।
मेरा जो नाम है उसके अलावा मैं दूसरे किसी का नाम लेके फेसबुक अकाउंट ओपन कर सकता हूँ, लिंक्डइन पे जा सकता हूँ, इंस्टाग्राम पे अकाउंट ओपन कर सकता हूँ, व्हाट्सएप पे अकाउंट ओपन कर सकता हूँ। किसी भी इस पे अपना नाम बदल के दूसरे का नाम लेना और वहाँ पे थ्रेट कॉल भेजना, ये या तो डिफरेंट फ्रॉड कॉल्स भेजना, ये किए जाते हैं। और इसमें मेन बात ऐसी रहती है कि ये लोग जो है जो फ्रॉड कॉल करते हैं या आइडेंटिटी थेफ्ट जो करते हैं, उनका मतलब ही खुद को छुपाना और दूसरे के रोल में जाके आपसे पैसे उगलवाना या आपकी इंफॉर्मेशन लेना, यही उनका उद्देश्य रहता है इसमें। और इसमें भी बहुत सारी बातें रहती है कि जैसे फेसबुक के फेक अकाउंट क्रिएट किए जाते हैं किसी नाम के नाम से और उससे पैसे मांगे जाते हैं। उसके फ्रेंड लिस्ट में जितने भी लोग रहते हैं उनसे पैसे मांगे जाते हैं, उनको डराया धमकाया जाता है। तो ये इससे बच के रहना चाहिए।
फेसबुक पे अगर फ्रेंड्स हमारा हम किसी से फ्रेंड ऑलरेडी है, उसका भी वापस फ्रेंड रिक्वेस्ट आ जाता है। उसमें देखने वाली बात यह है, उसका अकाउंट कब एक्टिवेट हुआ है, उसके कितने फ्रेंड्स है और म्यूचुअल फ्रेंड्स कितने हैं।
हम्म। अरे ये तो बहुत अच्छी चीज़ बताई आपने।
हाँ क्योंकि म्यूचुअल फ्रेंड्स हमें मालूम रहता है कि हमारे कितने हैं। मेरे स्कूल जैसे स्कूल के फ्रेंड्स है, म्यूचुअल फ्रेंड्स हंड्रेड के ऊपर तो हंड्रेड डेफिनेटली है, लेकिन दो या चार म्यूचुअल फ्रेंड्स है, अकाउंट अभी अभी ओपन हुआ है और उसके फ्रेंड लिस्ट में भी मियरली फोर्टीन फिफ्टीन ट्वेंटी पीपल है, तो इसका अकाउंट समझ जाने का एक तो क्रॉस वेरिफिकेशन करने का वो फ्रेंड्स है कि क्या ये अपने सेकंड अकाउंट ओपन किया है, या तो समझना कि ये बोगस अकाउंट किसी ने उसके नाम पे किया है। ये सब किसी की बदनामी करने के लिए या तो पैसे उगलवाने के लिए या धमकी देने के लिए ये आइडेंटिटी थेफ्ट किया जाता है।
ओके। और अगर मान लीजिए किसी के साथ ऐसा हो गया है तो उसे क्या करना चाहिए?
उसे अगर फेसबुक का अकाउंट है तो आप मेरी फ्रेंड रिक्वेस्ट आपको आ गई बोगस अकाउंट की, तो आपको रिपोर्ट करना है फेसबुक को।
हम्म।
उसमें ऑप्शंस आ जाते हैं कि ये फेक आदमी है या स्पैम है, तो उसमें आपको जो आपको सही लगे उस पर क्लिक करके that has to be reported.
अच्छा। ओके।
अगर बहुत सारे लोग रिपोर्ट करते हैं कि ये फेक अकाउंट है तो फेसबुक वो अकाउंट बंद करता है, बंद कर देता एक्ट करता है।
अच्छा, फेसबुक उस पर एक्ट करता है?
आप आपको उनका मेल भी आ जाता है कि we are acting on it.
Okay.
Yes.
अच्छा, तो इसका मतलब हमारे भी हाथ में कुछ है, ऐसा नहीं है कि हम कुछ नहीं कर सकते।
लेकिन उसके लिए एक या दो रिपोर्टिंग नहीं, बहुत सारे रिपोर्टिंग होने चाहिए।
हाँ, लेकिन मेरा ख्याल है जब भी कोई इस तरह का फ्रॉडस्टर करता होगा तो बहुत लोगों को वैसे भी वो भेजता ही होगा।
बेचता तो है, और वो जिसके नाम का यूज़ किया गया उसे ब्लॉक कर देता है, तो उसके समझ में नहीं आता मेरे अकाउंट के कितने, मेरे नाम से कितने अकाउंट ओपन हुए हैं।
अच्छा। अच्छा, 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 अच्छा।
हाँ,
तो उसकी इंफॉर्मेशन सोर्स को वो बंद कर देता है।
right.
Okay.
I will give example. One day my wife, we are sitting together having breakfast and tea in the morning. She got a friend request from me. मुझसे मैंने उन्हें फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी, तो वो बोले नया अकाउंट ओपन किया है कि आज तुम्हारी फ्रेंड रिक्वेस्ट आ गई है।
वाह। <laughs>
तो मैंने बोला नहीं, ये तो बोगस अकाउंट है होगा, तभी उन्होंने रिपोर्ट कर दिया। जो दूसरा एक ऐसे है कि मेरे नाम से एक बोगस अकाउंट ओपन किया गया था, मेरे बहुत सारे कॉन्टैक्ट लिस्ट में दोस्त थे, उनको एक रिक्वेस्ट भेजी गई कि मैं फर्नीचर का बिजनेस चालू किया हूँ, ओल्ड फर्नीचर बेचता हूँ। तो मेरे दोस्त सोचे जो हमारे बाजू वाले मीन्स मेरे एरिया में रहते हैं कि हाँ अगर वो नया बिजनेस चालू कर दिया है तो मैं कुछ फर्नीचर हमें भी खरीदना है तो मैं खरीद लेता हूँ। तो उसके मिसेस ने उसे कहा अरे रोज़ तो मिलते हो, रोज़ एक एक आध बार फ़ोन हो जाता है, एक बार फ़ोन तो करके देखो। तो उसने मुझे फ़ोन कर दिया, तो मैंने बोला ये बोगस अकाउंट है। बोला अच्छा हुआ बोल दिया, मैं इसमें पैसे डालने वाला था। तो जो आदमी जिसका वो प्रोफेशन नहीं है उसका प्रोफेशन दिखा के या तो कुछ सिंपथी क्रिएट करके, जैसे बहुत सारे लोगों को मेरी भी मदद होती है, I don't charge anything, तो लेकिन लोगों को ऐसे होता है इसको कुछ अगर ज़रूरत पड़े तो उसको मदद करनी चाहिए, तो इसमें वो लोग फंस जाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये भी देखना चाहिए सही में मदद चाहिए या नहीं चाहिए, या जस्ट मेरे नाम को कोई फेसबुक अकाउंट ओपन किया है इसलिए आ, आ, मैं कुछ ओल्ड फर्नीचर सेल कर रहा हूँ, ऐसे नहीं होता है। ये सब चीज़ें लोगों ने ध्यान में रखनी चाहिए।
एक और चीज जो काफी सुनने को मिलता है वो है कि ईमेल और मैसेज करके भी लोगों को फंसा जाता है।
जी।
ऐसे कुछ केसेस आपके पास भी आए होंगे, थोड़ा इसके ऊपर प्रकाश डालिए।
ईमेल बहुत सारे भेजे जाते हैं, दे आर स्पैम ईमेल्स, कि आपका जिस बैंक में अकाउंट नहीं है वो बैंक भी आपको बोलती है कि आपके केवाईसी अपडेट कीजिए या तो हम आपका अकाउंट फ्रीज कर देंगे।
हम्म।
ऐसे बहुत सारे आते हैं। जैसे मेरा एक किसी बैंक में, इंडियन बैंक, मेरा अकाउंट नहीं है लेकिन उसके भी मेल मुझे आते हैं, ये बोगस मेल है, उसके बैंक के नहीं है। अगर मेरा अकाउंट ही नहीं है उस बैंक में, अगर अकाउंट है भी आपका तो you have to go and verify, personally verify, या तो केवाईसी पर्सनली अपडेट कीजिए।
हम्म हम्म।
ऑनलाइन अपडेशन किसी ने आपको भेजा है, लिंक भेजा है तो ऐसे मत कीजिए वो लिंक पे जाके, क्योंकि इन मोस्ट प्रोबेबिलिटी वो फेक ईमेल है या एसएमएस है, ये समझ लेना चाहिए हमें।
अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ,
और इसी टाइप का एक चीज और मैंने देखा है कि आ, कुछ इनकम टैक्स रिफंड को लेकर के भी जो फ्रॉड्स होते हैं, थोड़ा इसके बारे में बताइए।
इनकम टैक्स का फ्रॉड जो मैसेज आते हैं वो ऐसे है, वो टाइम टू टाइम बदलते रहते हैं। अगर थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले आपको ऐसे मैसेज आते हैं तो वो कहते हैं this is the best avenue to save your taxes, tax saving instruments आपको भेज देते हैं। तो आपको जिन्होंने लिंक भेजा है उस पर क्लिक करके ये काम नहीं करना है। जैसे थर्टी फर्स्ट मार्च क्रॉस हो जाता है, you enter into next financial year, तो वो आपको बोलते हैं आपका रिफंड आना है, तो आपका बैंक अकाउंट दीजिए, आपके केवाईसी डिटेल्स दीजिए और ओटीपी शेयर कीजिए, आपको रिफंड मिल जाएगा। जब भी मेरे अकाउंट में पैसा आना रहता है, I don't have to give any details.
हम्म।
Income tax, income tax के पास हमारे पूरे डिटेल्स है। जब हम रिफंड आईटी रिटर्न्स भरते हैं तो आपके जितने भी अकाउंट है उसके रिटर्न सब रहते हैं, डिटेल्स रहते हैं उनके पास।
अच्छा। हम्म। हम्म।
वो आपको पूछते नहीं है अगर रिफंड आना है तो directly it is deposited in your account और आपको एसएमएस आ जाता है उनकी तरफ से कि इतना आपका रिफंड था, या आपके अकाउंट में डिपॉजिट कर दिया गया है।
हम्म। सही बताया आपने।
और दूसरी बात इंपॉर्टेंट चीज़ ऐसी है कि जब हम चार्टर्ड अकाउंटेंट के थ्रू या डायरेक्टली हम भी करते हैं तो हमें पता रहता है कि हमारा ड्यू देना है या इनकम टैक्स रिफंड है। लेकिन कभी-कभी हम ये लालच में आ जाते हैं कि कोई गलती हो गई और मुझे थोड़ा पैसा वापस मिल रहा है तो ले लो। तो ये नहीं सोचना है। We have to be very critical in thinking कि मेरा पैसा आने वाला नहीं है, मैं जो जितना भरा हूँ, जितना टैक्स भरना था मैं भर दिया हूँ, एंड that is final.
यार इसमें लालच में नहीं आना है and not to share any information. पैसा आने वाला है तो आ जाएगा।
इसी से जुड़ा एक और सवाल है कि आजकल पढ़े लिखे लोग भी बहुत सारे फ्रॉड्स में फंस रहे हैं, थोड़ा इसके बारे में बताएं।
जी। पढ़े लिखे लिखे लोग भी इसमें फ्रॉड में फंस रहे हैं क्योंकि they are experts in their field. लेकिन जो digital world है उसमें मैंने जैसे पहले <coughs> पहले बताया कि कहाँ पर विश्वास रखना है, किससे डरना है, किस चीज़ को डरना है, ये जब नॉलेज हमको नहीं होता है इसलिए वो लोग भी फंस रहे हैं। And secondly they go in over confidence. जैसे मैंने पहले बताया, एक कपल ने साढ़े पाँच करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर दिए शेयर ट्रेडिंग में, without thinking, without giving it thought कि ये जेन्युइन साइट है, ये कुछ न सोचते हुए उन्हें कर दिए। थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस भी उनमें आ जाता है और पढ़े लिखे लोग उसको, लेकिन उनका परसेंटेज बहुत ही कम है। या तो वो सेक्सटॉर्शन में फंसते हैं जहाँ फंसना ही रहेगा तो, या तो शेयर ट्रेडिंग जैसे इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट्स है उसमें फंसते हैं। जनरली this is seen.
आप तो मुंबई में काफ़ी समय कार्यरत रहे हैं, तो यहाँ पर बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ भी हैं, बहुत सारे इंडस्ट्रियलिस्ट भी हैं और काफ़ी पैसे वाले लोग भी हैं। तो कोई हाई प्रोफाइल केस हमें बताएं जिसमें जो है ऐसा cyber fraud हुआ है।
एक रिसेंटली अभी केस आया था, एक शेयर ट्रेडिंग करने वाले व्यक्ति इसम बहुत सीनियर सिटीजन थे, उन्होंने सात करोड़ रुपए कमाए थे। तो he was digitally arrested क्योंकि उन्हें ईडी का और सीबीआई का नोटिस आ गया था कि आप मनी लॉन्ड्रिंग करते हो और इसके लिए आपके ऊपर वॉच है, आपके नाम से वारंट निकला हुआ है। वो इतने डर गए थे, वेरी एडवांस, बहुत उम्र बहुत है, वेरी सीनियर सिटीजन, लेकिन उनके ज़माने के वो वेरी सक्सेसफुल बिजनेसमैन थे, फिर भी वो इसमें फंस गए।
हम्म हम्म हम्म।
उसमें से सात करोड़ गया, उसमें से तीन करोड़ रुपया पुलिस रिकवर करने में कामयाब रही, लेकिन बाकी का पैसा निकल गया उनका।
बाप रे।
तो उसमें थोड़ी सा ऐसे रहता है कि उनके कार्यकाल में जब भी वो बिजनेस करते थे, शायद उन्होंने, उनको ऐसे पता रहेगा कि हमने कुछ थोड़ा सा गलत काम किया है, शायद वो पकड़ा गया है, तो ये, लेकिन ये जब कॉल करते हैं आपको, अगर इन ईडी की या सीबीआई की नोटिस आनी है तो आनी है, उनको पैसा देके, ऑनलाइन पैसा देके ये मिटने वाला काम नहीं है।
हम्म।
तो उन्हें भी सोचना चाहिए कि अगर आता है तो आने दो, फिजिकली आने दो, बाद में देखेंगे। डिजिटली अरेस्ट होके पैसे भरते जाना, देते जाना, ये गलत बात है, क्योंकि हर एक के लाइफ में कुछ ना कुछ छोटी मोटी भी गलती रहती है, वो सामने वाले फ्रॉडस्टर को मालूम नहीं रहता है, लेकिन अपने मन में हम सोचते हैं कि वो उसने पकड़ लिया रहेगा, इसमें से हमको बाहर आना है।
हम्म हम्म हम्म।
अगर पकड़ लिया है, yes I will face the music, इसी वजह से बहुत सारे लोग फंस जाते हैं।
सही बताया आपने। तो मैंने आज जो है आपसे काफ़ी केसेस के बारे में चर्चा की और बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपने हमें और व्यूअर्स को बताया, जिसका बेनिफिट मेरा ख्याल है हम सभी लोग उठाएंगे।
जी।
इन सभी केसेस से हमें क्या सीख लेनी होगी?
ये सब केसेस जब देखते हैं तो पहली बात यह है कि Cyber Crime अगर कंट्रोल में लाना है तो पब्लिक अवेयरनेस बहुत जास्ती होना चाहिए कि ये cyber fraud कैसे किए जाते हैं, हम किस वजह से इसमें फंस जाते हैं, और इसमें मीडिया ने भी ये टॉपिक जो है वो लेना चाहिए पब्लिक अवेयरनेस करने का। सेकेंडली, मैंने पहले जैसे कहा कि हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाती है बचपन से, तो ये भी स्कूल या कॉलेज के करिकुलम में भी आना चाहिए कि how to be safe, safely use, how to safely use this cyber और digital एवेन्यूज़।
अब हम पॉडकास्ट के ऑलमोस्ट अंत की तरफ बढ़ रहे हैं। एक जो सवाल है और आपके, आप जैसे अनुभवी विशेषज्ञ एक्सपर्ट से जो हम ये सब समझने की कोशिश कर रहे हैं, अगर कोई आदमी अगर विक्टिम हो चुका है तो उसके लिए आप क्या एडवाइस देना चाहेंगे, क्या राय देना चाहेंगे?
अगर विक्टिम हो चुका है तो इमीडिएटली यहाँ का नज़दीक पुलिस स्टेशन है, cyber crime information technology act जो है 2000 का, वो ये कहता है कि आप जहाँ पर भी हो, जहाँ आपको पता चला कि आप विक्टिमाइज हो गए हैं, उसी नज़दीक के पुलिस स्टेशन में आपको कंप्लेंट करनी है। अगर मैं रहता हूँ बोरीवली में और काम पे जाता हूँ चर्च गेट पे और मुझे पता चला कि मैं विक्टिम हो गया हूँ, एट that time मैं चर्च गेट में हूँ, तो वहाँ के पुलिस स्टेशन में आपको कंप्लेंट करनी है, नज़दीक पुलिस स्टेशन में जहाँ पर आपको पता चला कि आप विक्टिम हो गए।
ओके ओके।
सेकेंडली, अभी सेंट्रल गवर्नमेंट की जो नई साइट्स है जैसे W W dot cyber crime dot G O V dot in, यहाँ पर तकरार, देखी तकरार, लिखित में तकरार करनी है और नंबर 1930 पे मौखिक तकरार करनी है, वर्बल कंप्लेंट करनी, फाइल करनी है, जो कंप्लेंट आपके लोकल पुलिस स्टेशन पे पहुंच जाती है और वहाँ से पुलिस भी इंक्वायरी करती है, इन्वेस्टिगेशन करती है। लेकिन ये सब करने से पहले मैं आपको फिर बताता हूँ कि दिन के इतने कंप्लेंट्स आते हैं पुलिस के पास Cyber Crime विक्टिमाइजेशन के, तो अपने आप को बचाना यही सबसे बेहतर मार्ग है। अगर बाय चांस विक्टिमाइज हो गए, बाय अनफॉर्चुनेटली विक्टिमाइज हो गए, तो कंप्लेंट तो करनी है। सेकेंडली, अगर डिस्प्यूट है कि आप विक्टिमाइज तो हो गए हैं लेकिन मेरी गलती नहीं है, आपको अगर ऐसे लग रहा है तो आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट की जो मंत्रालय में सेक्रेटरी है, उनको एडजुडिकेशन के पावर्स दिए गए हैं। वहाँ पर आप अप्रोच हो सकते हैं। उनको सिविल जज के पावर्स दिए गए हैं। वो जांच करती है कि अगर आपका पैसा गया है तो आपकी गलती से गया है या Banking सिस्टम के फ्लॉज से गया है, और बाद में वो निकाल देती है उस पर कि आपकी, अगर आपकी गलती नहीं है, they give direction to the bank कि इनका पैसा वापस क्रेडिट कर दो।
तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद रविंद्र जी, और हमें जो है इस पॉडकास्ट में बहुत मजा आया।
नमस्ते।
मेरा ख्याल है व्यूअर्स को भी जो है बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, बहुत ज़्यादा हम इससे लाभान्वित हुए। हम चाहेंगे कि आप हमारे साथ एक और पॉडकास्ट करें जिससे कि हमारे कुछ और भी प्रश्न हैं और हमारी जो जिज्ञासा है वो इतने जल्दी शांत नहीं होने वाली। हम चाहेंगे एक और पॉडकास्ट में आप उन सभी सवालों का जवाब दें। उसके लिए हम आपसे आग्रह करते हैं, एक बार और आपसे मिलना चाहेंगे।
जी, बड़ी खुशी से, ज़रूर। Thank you.
So thank you very much. I am sure आप सभी लोगों ने ये पॉडकास्ट बहुत एंजॉय किया होगा। अगली बार फिर एक और एपिसोड के साथ हम फिर से रविंद्र जी से मिलेंगे और थोड़ी और जानकारी लेंगे। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अपने आप को सुरक्षित रखें और स्वस्थ रखें। Thank you so very much.